चलिए शुरू करें, चलिए शुरू करते हैं। देखो तो 68 में आपको दिया हुआ है y is equals to root में रूट में tan x plus root में tan x plus root में tan x and ये आपका चलता जा रहा है, ठीक है। tan x root tan x plus root tan x, इस तरीके से ये चलता रहेगा। अब देखो इसको सॉल्व करने का प्रॉपर तरीका क्या है, हम स्क्वायर करें दोनों साइड, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या मिलेगा, y square is equals to tan x plus, ये चीज सेम रहेगी क्योंकि एक स्क्वायर रूट आपने ओपन किया है, लेकिन ये इन्फिनाइट टाइम्स तक था, तो क्या अगर मैं इतना पार्ट निकाल देता हूँ, इस बाकी बचे पार्ट को भी मैं y बोल सकता हूँ, बोल सकते हैं ना, तो ये भी कितना हो जाएगा, y हो जाएगा। अब y वाले टर्म एक तरफ ले लेते हैं, तो आपको मिल जाएगा y square minus y is equal to tan x। कोई दिक्कत? अब करना हमें डिफ्रेंशिएट है, बाकी जो भी प्रूफ करना हो करना तो डिफ्रेंशिएशन ही है। जब डिफ्रेंशिएट करोगे यहाँ क्या मिलेगा, टू वाई माइनस वन, क्योंकि दोनों ही y के मैं साथ में लिख सकता हूँ ना, d y by d x equals to tan x का होता है सेक स्क्वायर एक्स, और हमसे एक्चुअल में सिर्फ इसी की ही वैल्यू पूछी गई थी, right, two y minus one d y by d x की ही वैल्यू पूछी थी। देखो तो कितनी होती है, सेक स्क्वायर एक्स। आपसे पूछा है क्या लिमिट एग्जिस्ट करती है, limit x tending to zero cot x। आपको बस ये बताना था क्या ये लिमिट एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। भाई क्या ये लिमिट एग्जिस्ट करती है या नहीं करती, ये हमारा बेसिक सा क्वेश्चन है। तो क्या लिमिट एग्जिस्ट करती है, आप देखो इसको कैसे हम लोग कर सकते हैं। सबसे जो बेस्ट तरीका होता है इसको करने का, क्या लिखते हैं हम लोग, क्या लिखते हैं, we write it in proper fraction form. So इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, limit x tending to zero और cot x क्या होता है बेटा, that is cos x upon sin x, correct, cos x upon sin x, ठीक है। अब x tending to zero जब हम चेक करते हैं, हम क्या करते हैं, रिमेंबर अगर लिमिट एग्जिस्ट करती है तो डिफरेंस एल हॉपिटल रूल लगा दो, उसमें अगर वैल्यू रख के चल, चल रहा है तो लिमिट एग्जिस्ट करती है, वरना नहीं करती। अब आपको ये चीज तो पता है कि cot x अगर cot zero निकालो तो नॉट डिफाइंड होता है, cot zero not defined होता है, लेकिन क्या ये वैल्यू जीरो है? नहीं है, ये जीरो की तरफ अप्रोच कर रही है, राइट। ये जो वैल्यू है जीरो की तरफ अप्रोच कर रही है, जीरो तो नहीं है। सो, क्या हम यहाँ पे देखो अभी कौन सा फॉर्म बन रहा है, अभी आपका बन रहा है one upon zero form, right. अगर मैं यहाँ पे वैल्यू रखने की सोचूं वन अपॉन जीरो आ रहा है जो कि नॉट डिफाइंड है। क्या आप यहाँ पे एल हॉपिटल रूल लगा सकते हो? नहीं लगा सकते। उसका रीजन पता है क्या है? एल हॉपिटल रूल तभी लगता है जब भी आपका जीरो बाय जीरो फॉर्म हो या इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म हो। सो ये जो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि हम इसको डिफरेंशिएट तो कर नहीं सकते कि साइन एक्स अपॉन कॉस बना दे, है ना। ये कर सकते थे कि minus sine x upon cos x आ जाए, बन गया, बट वो भी नहीं बन सकता क्योंकि ये जीरो अपॉन जीरो फॉर्म नहीं है। इसमें तुम और भी कोई जुगाड़ करना चाहो, जैसे कि भाई एक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड, राइट, उससे क्या होगा, ये वाला पार्ट वन बन जाएगा, लेकिन तब भी तुम्हें तो एक जीरो मिल रहा है, जीरो तो तब भी मिलेगा, राइट? तो कुछ कुछ भी लगा लो, ये लिमिट क्या होगी? It limit, this limit does not exist. अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 71। अब देखो, सॉरी 70, 71 दिख रहा है ना क्वेश्चन, विजिबल है? जूम करूं, देखिए रहा यार। अब देखो 70, 71, 72, 73 जितने भी क्वेश्चन है सारे के सारे एल हॉपिटल रूल से बड़े आराम से होते हैं, आंसर आ जाता है, एल हॉपिटल रूल से आंसर आ जाता है। लेकिन आपको तो अलाउड ही नहीं है, एग्जाम में आ गया तो क्या करोगे? एमसीक्यू में आएगा तो बिल्कुल करो, मस्त रहो। ये जीरो बाई जीरो फॉर्म आ रहा है, देखो ई की पावर जीरो वन होता है, वन माइनस वन जीरो, नीचे भी जीरो। अब यहाँ पे एल हॉपिटल रूल लगाओगे आंसर क्या आ जाएगा? फाइव आ जाएगा। सीधा सीधा आंसर है, सीधा सीधा आंसर इसका फाइव है, मुझे मालूम है, दिख रहा है। तुम कैसे करना है? तुम्हें करना है फॉर्मूले से। और फॉर्मूला क्या होता है वो समझो। सो लिमिट्स का जो फॉर्मूला होता है, क्वेश्चन 70 कर रहे हैं हम। लिमिट्स का जो फॉर्मूला इसके लिए बनेगा वो ये बनता है कि भाई लिमिट जब भी आपको दी है x tending to zero, e की power x minus one upon x, इसका आंसर हमेशा वन होता है। ये स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म है? सिमिलरली अगर ये limit x tending to zero हो और e की जगह a हो, a की power x minus one upon x, तो ये होता है लॉग a। ये दो फॉर्मूले याद कर लो तो तुम्हारे बड़े काम आने वाले, क्योंकि एल हॉपिटल रूल तो अलाउड है नहीं, तो ये दो फॉर्मूले तुम्हारी जान बचाएंगे यहाँ पे। हम्म, सिर्फ फॉर्मूला में कन्वर्ट करना है। देखो एल हॉपिटल रूल क्या होता है, एल हॉपिटल रूल से बेसिकली आपको ऊपर नीचे डिफरेंशिएट करना होता है और कुछ नहीं करना होता। तो अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करने पे आऊंगा तो मुझे क्या मिलेगा भाई, e की पावर फाइव एक्स का डिफरेंशिएशन फाइव टाइम्स e की पावर फाइव एक्स होता है, वन का हो जाता है जीरो, नीचे आ जाएगा वन, राइट। अब आप लिमिट एक्स टेंडिंग टू जीरो रखोगे तो डायरेक्टली जीरो रख सकते हो, आंसर फाइव आएगा कि नहीं आएगा? फाइव इंटू वन कितना आ गया? फाइव। ये तो एल हॉपिटल रूल था, आप आंसर चेक करने के लिए यूज कर सकते हो, बट प्रॉपर फॉर्म क्या करना है वो समझो। हमें इस फॉर्म में लाना है, ये एक्स है तो ये एक्स होगा, ये फाइव एक्स ये क्या होना चाहिए? फाइव एक्स होना चाहिए। बात समझ में आ रही है? तो क्वेश्चन सेवेंटी अगर आप नोट करो तो देखो ई की क्या दिया है, limit x tending to zero, e की power five x minus one divided by x दिया था, तो इसमें तो काम चलना नहीं है क्योंकि नीचे एक्स है, तो फाइव एक्स क्या कैसे आएगा, लाना पड़ेगा। कैसे? ऊपर नीचे फाइव से मल्टीप्लाई डिवाइड करके, हमारा क्वेश्चन भी चेंज ना हो और हमारा फॉर्म भी आ जाए। तो ये ये बन जाएगा बेसिकली फाइव टाइम्स लिमिट। अब ये हम फाइव एक्स जीरो लिखे कोई दिक्कत है? एक्स टेंड्स टू जीरो या five times x tends to zero, बात एक ही होती है, नंबर कोई भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। वो इसलिए करते हैं ताकि ये फॉर्म बन जाए बस, e की power five x minus one upon five x, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन, क्योंकि ये होता है फॉर्मूला देखो सामने लिखा है, तो ये हो गया five into one equal to five. बात समझ में आ गई बेटा? ठीक है, ये फॉर्मूला है, इसकी वजह से ये वन होता है, तो मैंने उसका डायरेक्टली यहाँ पे यूज किया। क्लियर?
प्रोवाइडेड ये ये और ये सेम होना चाहिए था। तो सेम बनाने के लिए इसमें फाइव से मल्टीप्लाई किया, क्योंकि मल्टीप्लाई किया है इसको तो डिवाइड भी कर रहे हैं, यानी कि ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका फाइनल आंसर है फाइव आर। अगर सेवेंटी वन सॉल्व करने को बोला जाए कर सकते हैं। देखो भाई वन माइनस वन जीरो हो गया, सिर्फ एक्स स्क्वायर का रूट बचा, क्या आया, एक्स आया। तो क्वेश्चन क्या आ गया, क्वेश्चन आपका बना limit x tending to zero two की power x minus one upon x. ये वाला फॉर्म है या नहीं है? फिर तुम अंदर आ गए, इसको बाहर कर दो, ठीक है। ये कितना हो जाएगा भाई, इसकी वैल्यू कितनी होती है, अभी देखो सामने लिखी हुई है, क्या होगा, लॉग ऑफ टू, ठीक है, log of two, option number A. Seventy two and seventy three, भाई सेवेंटी टू में क्या करना है, देखो प्रॉपर फॉर्म बनाने के लिए क्या करेंगे, दो तरीके हैं, या तो सीधा सीधा अलग अलग करो, नीचे साइन एक्स भी है तो ये भी दिक्कत करेगा, ऊपर भी दिक्कत करेगा। अगेन एल हॉपिटल रूल होता, आंसर क्या आता, टू आता, ठीक है। कैसे, मन में डिफरेंशिएट करो, ये ई की पावर एक्स ई की पावर एक्स होता, माइनस ऑफ माइनस ई की पावर माइनस एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स आ जाता, तो जीरो रखोगे तो ये वन प्लस वन टू हो जाएगा, नीचे साइन एक्स का कॉस एक्स हो चुका होता, तो कॉस जीरो भी वन, तो टू अपॉन वन टू होता। तो डायरेक्ट आंसर ऐसे सोचना है, सीयूईटी के लिए सोच सकते हो। अभी क्या करना है वो समझो। आपको यहाँ पे देखो ई की पावर एक्स दिया है, तो I can write it as ना limit x tending to zero e की power x plus one upon e, minus है ना, कोई बात नहीं, माइनस वन अपॉन ई की पावर एक्स, कोई दिक्कत, divided by, divided by sine x, चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट लाइन पे देखो क्या लिखेंगे, limit x tending to zero, क्या ये ई की पावर टू एक्स नहीं बन जाएगा, minus one divided by e की power x into sine x, ये भी सही है। हम्म, मैंने क्या किया, मैंने एलसीएम लिया तो e की पावर x इंटू ई की पावर x ई की power two x, base same power add हो जाती है, e की पावर x उसमें e इंटू ई की पावर x करोगे तो e की पावर टू एक्स बन जाएगा, राइट। समझ में आ रहा है ना, एक एक स्टेप समझो यहाँ पे, क्लियर है। अब देखो हमें स्टैंडर्ड फॉर्म बनाने के लिए नीचे टू एक्स चाहिए, तो ऊपर नीचे टू एक्स से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो मैं कर क्या रहा हूं, मैं ऊपर भी टू एक्स से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, नीचे भी टू एक्स से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, क्वेश्चन चेंज नहीं हुआ कहीं से भी, ठीक है। अब थोड़ा सा ना एडजस्टमेंट करना है, ये जो टू एम बाहर ले लेते हैं, टू टाइम्स ऑफ लिमिट, आप इसको लिख सकते हैं two x tending to zero, चलेगा। एक इसके साथ लो, ए की power two x minus one divided by two x, ये वाला जो टू एक्स था इसके साथ आ गया, क्लियर। बचा क्या था मेरे पास, नीचे बचा था साइन एक्स, और ये जो ऊपर एक एक्स बचा था, क्या मैं उसको ऐसे लिख सकता हूं, बोलो, जो ऊपर एक्स था नीचे लिख सकता हूँ वन अपॉन एक्स में, ताकि नॉर्मली वापस ऊपर चला जाए, सेम चीज है। तो पूरा मैंने एडजस्ट कर दिया, कुछ भी बचा नहीं, ऊपर क्या आ गया, वन आ गया, नीचे क्या लिख सकते हैं, limit x tending to zero, ये भी स्टैंडर्ड फॉर्म आ गया, ये भी स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया। स्टैंडर्ड फॉर्म से ये कितना बन गया, टू इंटू ये बन गया वन इंटू ये कितना बन गया, वन अपॉन वन। अच्छा हम कुछ भूल रहे हैं, क्या भूल रहे हैं, इसको राइट। कोई बात नहीं, रख लो कहीं भी, इंटू वन अपॉन ई की पावर x, लिमिट भी लोगे तब भी क्या मिलेगा, वन अपॉन वन, ई की पावर जीरो कितना होता है वन, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आंसर कितना आ गया आपका, आंसर आ गया जो मैंने बताया था, ठीक है। इसका आंसर आ जाएगा option number A which is two. देखो यहाँ पे दिया है लिमिट x tending to zero, three की पावर टू एक्स माइनस टू की power three x divided by x. अब थोड़ा सा अलग अलग कर लें चीजों को ताकि सॉल्व करने में आसानी हो, ठीक है। अलग अलग करने से पहले एक काम देखो, अगर मैं यहाँ लिखता हूँ प्लस वन माइनस वन, कोई दिक्कत, क्वेश्चन में कोई चेंज आया? अब ये करा क्यों वो समझो। अब मैं लिखूंगा लिमिट x tending to zero by three की पावर टू एक्स के साथ मैं ये वाला माइनस वन ले रहा हूं, ठीक है, कोई दिक्कत? यही फॉर्म, क्योंकि फॉर्म हमारा यही होता है कि समथिंग माइनस वन। तो अगर मैं इधर लेता हूं, देखो अगर मैं माइनस टू की पावर थ्री एक्स लूंगा और मैं यहाँ पे ब्रैकेट लगाता हूं तो ऑब्वियसली मुझे अंदर भी माइनस वन लेना पड़ेगा, तभी ये प्लस वन का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। अंदर भी मैं माइनस वन लूंगा तभी ये प्लस वन का फॉर्मेशन इस तरीके से होगा। डिनोमिनेटर में आ जाएगा आपका एक्स, तुम ये बैठ जाओ, सही है, ठीक है, ये चीज समझ में आ गई। अब क्या मैं इसको अलग अलग नहीं कर सकता, एक ही डिनोमिनेटर है, दोनों को अलग कर लेते हैं। So limit x tending to zero, I can write it as three की power two x minus one divided by x and minus limit x tending to zero, two की power three x minus one divided by x, ठीक है। जोड़ेंगे वापस ये मिलेगा, बोलो, when I connect everything वापस से ये मिलेगा, समझ में आ रहा है? अब एक चीज देखो, अभी भी प्रॉपर फॉर्म में नहीं क्योंकि ये सेम होना चाहिए था, अगर पावर जो है वही डिनोमिनेटर में होना चाहिए था, तो इसके साथ क्या करेंगे, ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड, सेम काम यहाँ भी, यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई और डिवाइड, ठीक है। इतने का आंसर क्या आ जाएगा, इसका आ जाएगा टू इंटू लॉग थ्री, है ना, लॉग ए होता है, ए की पावर एक्स लिखा है तो लॉग ए हो जाएगा, राइट, माइनस थ्री इंटू लॉग टू, ठीक है, ये पूरा बन जाएगा लॉग टू इंटू थ्री, तो थ्री इंटू लॉग टू। अभी हम जोड़ तोड़ नहीं सकते क्योंकि पावर बनाना है, तो ये हो जाएगा लॉग नाइन माइनस लॉग एट, कोई दिक्कत, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, टू का क्यूब एट होता है, और बीच में अगर माइनस साइन होता है तो ये बन जाता है log nine upon eight, that is the answer, ठीक है। सेवेंटी फोर का लिमिट x tends to zero दिया था, हम लिख सकते हैं ना e की power x minus one minus x upon x, क्या ये नहीं कर सकते थे?
बताओ भाई, इसको बाहर ले जाओ, ये आ जाएगा वन, तो इसका भी क्या वैल्यू होता है पूरा one minus one, answer is zero. थोड़ा सा भाई फुर्ती लाओ अपने अंदर। अब क्लियर हुआ? तो रीअरेंजमेंट ही है सिर्फ इसमें, तो अलजेब्रा है, अलजेब्रा सीख जाओ वरना बहुत रोगे सीयूईटी तक। अभी टाइम है, बहुत टाइम है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 75 देखो, d by d x of e की पावर x sec x है, बताने की जरूरत है, कर लोगे? क्या करोगे? E की power x differentiation of sec x plus sec x into e की पावर x, differentiation मैंने पहले ही कर दिया। तो sec x का डिफरेंशिएशन क्या होता है? sec x tan x। तो मैं e की power x sec x common ले सकता हूं, e की पावर x sec x मैंने कॉमन ले लिया, आंसर आ जाएगा tan x plus one. कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन बी, ठीक है। इसका होता है sec x into tan x, इसका डिफरेंशिएशन। तो इसके में e की पावर x sec x दोनों में था, कॉमन ले लिया, इधर से tan x बचा, इधर से वन बचा, तो ये आंसर आ गया। क्लियर? छोटे छोटे क्वेश्चन है यार, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है, 77 वाला, 76 वाला, सेम टाइप सिमिलर टाइप पर है, ठीक है। तो मैं 77 कर रहा हूँ, 76 आपके हवाले वतन साथियों, कर लेना। इसको नोट कर लिया, करने की जरूरत नहीं थी, खुद ही कर लोगे यार ये वाला तो, अच्छे बच्चे हो। 77 देखो, हमें दिया है d by d x of e की power tan inverse root x, tan inverse of root x, ये दिया हुआ है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, चेन रूल से जो भी दिया है उसको e की पावर x अज्यूम कर लो। क्या आएगा? ये तो सीधा सीधा e की पावर tan इनवर्स x आ जाएगा, correct? Root x, sorry, tan inverse root x आया। फिर क्या आया? tan इनवर्स रूट x आया। ये x था नहीं, जो नहीं था उसको वापस से डिफरेंशिएट करोगे तो वन प्लस एक्स आ गया। क्यों x, क्यों x स्क्वायर नहीं, क्योंकि वो रूट एक्स था। tan इनवर्स रूट एक्स का डिफरेंशिएशन वन अपॉन वन प्लस, ठीक है। और क्योंकि वो रूट एक्स था, एक्स नहीं था, इसलिए उसको वापस से डिफरेंशिएट करोगे तो one upon two root x, ठीक है। ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। अब जो भी इसमें बैठ रहा हूँ, आई गेस ये वाला है, बी वाला, सही, सिर्फ चेन रूल, कुछ भी नहीं। जब तक एक्स का डिफरेंशिएशन ना मिल जाए तब तक डिफरेंशिएट करते रहो, मतलब ये प्रॉपर जो स्टैंडर्ड फॉर्म में डिफरेंशिएशन तुम्हें ना मिल जाए। क्लियर? हमें रूट एक्स का फाइनल डिफरेंशिएशन मालूम था, वहीं हम रुक गए उसको डिफरेंशिएट करके। अब वापस से एक्स का करोगे तो वन आएगा, राइट? कोई दिक्कत? 78 में क्या है, एफ डैश वन फाइव है, then what will be derivative of f of e tan x with respect to x at x equal to 0। बढ़िया क्वेश्चन, समझ नहीं आया होगा। हमसे पूछा है, देखो एक फंक्शन था एफ एक्स टाइप का, ठीक है, एफ एक्स हमारा कोई फंक्शन है, we don't know that function but we know that f x है, ठीक है। अब तुम्हें बताना है कि what is the derivative of f of e tan x. अब एफ एक्स कुछ था, आई डोंट नो क्या था, लेकिन अब बताना है कि f of e tan x का, ई की पावर ना, ई की पावर tan x का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, ये आपसे पूछा है एट x इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें इसी को डिफरेंशिएट करना है, ये जो दिया है इसी को डिफरेंशिएट करो। तो नॉर्मल अगर फंक्शन होता एफ डैश एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, एफ सॉरी एफ एक्स का होता है एफ डैश एक्स, अगर वो एक्स है। सिमिलरली ये एक्स तो है नहीं, इसको वापस से डिफरेंशिएट करेंगे। सो, कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करता हूं, ये नया टाइप का क्वेश्चन तुम्हारा, तो ये क्या मिलेगा, f dash of e tan x, सही बात है, बोलो। अब क्योंकि वो एक्स नहीं था, ई की पावर tan x था, तो फिर से डिफरेंशिएट होगा, तो क्या आएगा, इनटू ई की power tan x as it is, और tan x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है, ठीक है। आपसे क्या पूछा गया था, at x equal to zero, मतलब कि इसके अंदर हमें क्या रखना है, x इक्वल टू जीरो, जो भी हमारा आंसर आया है, तो dy by D x जो भी आया dy by d x at x equal to zero, मतलब आंसर जो आया उसमें एक जीरो रखना है, इसमें नहीं रखना, इसमें रखना है, ठीक है। जब आपने जीरो रखा, आपको देखो क्या मिलेगा, आपको मिलेगा एफ डैश ऑफ ई की पावर जीरो यानी कि वन इंटू ई की पावर अगेन जीरो इंटू ये क्या आएगा, वन आएगा, वन का स्क्वायर बेसिकली। सेक जीरो कितना होता है, वन होता है, और उसका स्क्वायर भी वन का स्क्वायर होता है। तो एफ डैश वन आपको कितना गिवन है, फाइव गिवन है, ये भी वन है, ये भी वन है, तो आंसर इज फाइव, ठीक है। अब जैसे ये क्वेश्चन दिया है, इसको करने की जरूरत नहीं, गलत क्वेश्चन है भाई। Pi by four plus pi by two, इसका डिफरेंशिएशन ही जीरो आ जाएगा, आएगा कि नहीं आएगा? तो d y by d x zero आ रहा है, तो क्वेश्चन गलत है। कुछ सोचो, pi by four plus pi by two है तो नंबर, भाई नंबर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो, एनी कांस्टेंट इज जीरो, तो इसका आंसर जीरो। क्लियर? अब ये वाला हम लोग ऑलरेडी कर चुके थे, one minus sine x one plus sine x लिखा है, तो क्या करोगे, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड करो, तो लॉग ऑफ ऊपर आ जाएगा वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर, तो log of one minus sine x upon cos x, अलग अलग करना चाहो अलग अलग कर लो, आंसर आ जाएगा। क्या बेटा, zero zero, tan x, x को जीरो रखा तो tan जीरो जीरो हो गया, ई की पावर जीरो हो गया। क्लियर? ये अलग कर लोगे ना, बताने की जरूरत तो नहीं है। ये आएगा तुम्हारा log of one minus sine x upon cos x, right, log of one minus sine x upon cos x, उसको अलग अलग कर लो, डिफरेंशिएट कर लो, आंसर आ जाएगा। ठीक है, one upon sine x upon cos x आया, तो लास्ट में तुम्हें डिफरेंशिएट इसका करना है, log of one minus sine x और minus log of cos x का, इसका डिफरेंशिएशन करना है। क्यों? क्योंकि अपॉन में आया तो अलग अलग इस तरीके से हम कर सकते थे। इसको करोगे तो one upon one minus sine x और चेन रूल से वो माइनस कॉस एक्स आ जाएगा, तो करोगे अपना अपने आप सिंप्लीफिकेशन करोगे आंसर आ जाएगा। ठीक है, नॉट वेरी डिफिकल्ट, आराम से हो जाएगा। 81, ठीक है, 81 में यहाँ लिख रहा हूँ। 81 आपको बोला गया है कि y is equals to e की पावर Three log x plus two x, e की power three log x plus में टू एक्स। तो तुम्हें ई और लॉग में थोड़ा सा ना कंफर्टेबल होना अब सीखना पड़ेगा। तो कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, अगर कभी भी आपको ई लॉग एक्स लिखा मिले तो क्या लिखना है, एक्स। लिमिट हो या ना हो फर्क नहीं पड़ता, क्या होगा ये एक्स होगा, ठीक है। अगर ऐसे कुछ लिखा होगा ई की power two x plus three y, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, ई की power two x into e की पावर थ्री वाई। मल्टीप्लीकेशन में भी पावर ऐड होती है ना, समझ रहे हो। तो ये दोनों चीज यूज करके यहाँ पे मैं कुछ कर सकता हूँ नया, बिल्कुल। क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा e की power three times of log x into e की पावर टू एक्स। कोई दिक्कत? सो फार सो गुड। अभी इसको तुम नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ थ्री आ गया, लॉग में कोफिशिएंट वन होना चाहिए। So this can be written as e की पावर लॉग एक्स का क्यूब, ठीक है। पावर क्या होती है, नंबर के ऊपर चली जाती है, इनटू इसके साथ तो कुछ नहीं होना, ये तो टू एक्स ही रहना है, तो ये वाई आ गया। तो ई और लॉग हट गया, क्या बचा, एक्स का क्यूब इनटू ई की पावर टू एक्स। ये अब आपको डिफ्रेंशिएट करना है, तो d y by d x easily आ जाएगा, एक को रोको दूसरे का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ई की power two x into two plus e की पावर टू एक्स को रोको, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो थ्री एक्स का स्क्वायर। कॉमन ले लो जितना कॉमन आ सकता है, कुछ कॉमन आएगा, आएगा बिल्कुल, एक्स स्क्वायर कॉमन आएगा, राइट। एक्स स्क्वायर कॉमन आया तो टू एक्स ई की पावर टू, अच्छा ई की पावर टू एक्स भी कॉमन है, वाह। तो यहाँ पे एक्स का स्क्वायर और ई की पावर टू एक्स कॉमन था, क्या बचा, टू एक्स बचा और यहाँ पे थ्री बचा, सी आंसर आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर, समझ में आया एक एक स्टेप? तो ये इंपॉर्टेंट था कि इसको यहाँ पे लाके एक्स क्यूब कैसे लिखा। क्लियर? जब भी आप लिख रहे हो ई की पावर लॉग एक्स तब ये एक्स आ जाएगा, इसका कोफिशिएंट वन होना चाहिए लॉग का, लेकिन ओके। अच्छा देखो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ y is equals to three का square log base three x. चमका कुछ भाई, वो भी पावर थी, ये टू भी मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा पावर में, तो क्या हो जाएगा भाई, y is equals to three की power log base three x का स्क्वायर, तो y हो गया x का स्क्वायर, तो dy by dx कितना आ गया, option C. Y is equals to e raised to the power x plus e की power minus x divided by e की पावर x minus e की पावर माइनस x। तो पहले तो इसको प्रॉपर वे में सॉल्व करना है। सॉल्व करने का मतलब क्या है, जो माइनस एक्स है ना उसको एलिमिनेट करते हैं, तो e की power x plus one upon e की पावर x हो जाएगा डिवाइडेड बाय e की power x minus one upon e की पावर x। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, ये हो जाएगा e की power two x plus one divided by e की power two x minus one, और जो डिवाइड में था वो कट जाएगा ऊपर नीचे e की पावर x। क्लियर, ये बन गया। सो, हमारा जो फॉर्मूला था वो फॉर्मूला क्या था याद है, e की पावर लिमिट्स है इसमें नहीं लगी, अच्छा ये तो y है सिर्फ लिमिट नहीं है, तो y की वैल्यू तो ये आ गई, क्लियर? हमें क्या चाहिए? Dy by dx चाहिए। तो y ये था तो dy by dx क्या आएगा बताओ? डिनोमिनेटर का स्क्वायर होता है e की पावर 2x माइनस वन, और सिंप्लीफाई कर सकते हैं प्लस वन माइनस वन, ना ठीक है थोड़ा ऐसी, इसका क्या हो जाएगा? होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, ऊपर क्या आता है? Denominator as it is two x minus one, और इसका डिफ्रेंसिएशन तो e की पावर टू एक्स इंटू क्या आ जाएगा? Two. क्लियर? माइनस माइनस साइन लगाएंगे और यहाँ पे भी क्या आ जाएगा? E की पावर टू एक्स प्लस वन, और इसका डिफ्रेंसिएशन कितना होगा? अगेन टू की टू इंटू ई की पावर टू एक्स। ठीक है, ऊपर नीचे क्या कट रहा है? माइनस साइन तो वैसे भी गायब हो चुका है अपना, राइट। ऊपर नीचे क्या आ रहा है? ये माइनस साइन हो गया, D and D, denominator numerator, minus sign कहीं नहीं ना, बहुत बढ़िया। कैंसिल आउट हो रहा है क्या? नहीं नहीं, अच्छा प्लस माइनस में, सॉरी। तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको? मिलेगा टू की टू इंटू ई की पावर टू एक्स कॉमन, यहां से मिलेगा ई की power two x minus one minus of e की power two x, again minus one मिल रहा है ना, लेकिन क्या बन जाएगा? सॉरी प्लस वन मिल रहा है तो ये भी माइनस वन हो जाएगा, सही बात है। देखो e की पावर टू एक्स हमने ये कॉमन लिया, ये वाली चीज माइनस ये वाली चीज, तो इसमें प्लस था, इसमें माइनस दोनों में हो जाएगा, तो ये वाली वैल्यू कैंसिल हो गई, तो अपॉन e की पावर टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, तो हमारे पास क्या बचा फाइनल में? हमारे पास बचा माइनस फोर टाइम्स ई की power two x divided by e की power two x minus one का होल स्क्वायर। ठीक है, ये वैल्यू आ रही है। अब अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा, ये इसके स्क्वायर के बराबर होता है, इसको मैं और सिंप्लीफाई कर सकता हूं। देखो हमें रिलेट करना है y को और इसको, ऐसे डायरेक्टली रिलेट तो हो नहीं रहा है, हो रहा है क्या? नहीं हो रहा। तो डायरेक्टली रिलेट हो नहीं रहा है तो क्या करेंगे, इसको कन्वर्ट करो इस फॉर्म में, मतलब न्यूमरेटर में खाली ये रह जाए, न्यूमरेटर में हमारे पास, मतलब डिनोमिनेटर में खाली ये रह जाए, ठीक है, शायद तब हो जाए कुछ। तो बस कन्वर्जन वाला यहाँ पे काम थोड़ा सा फंसेगा तुम्हारा, बाकी इट्स ऑल गुड। अब देखो यहाँ पे था तो मैं यहाँ पे लिख सकता था ना e की पावर टू एक्स प्लस वन था, I can also say minus one, और क्योंकि मैं माइनस वन कर रहा हूँ मैं एक और प्लस वन ले सकता था, ठीक है, क्योंकि मैं बैलेंस कर रहा हूँ। नीचे क्या आएगा? नीचे आ जाएगा e की power two x and minus one. Clear? Numerator में देखो हमें मिलेगा e की power two x minus one upon e की पावर टू एक्स माइनस वन, और बीच में आया है प्लस ट्वाइस ऑफ e की power two x minus one. Clear? तो वन प्लस वन टू इधर आ गया और माइनस वन मैंने उधर, ये क्यों लिया? क्योंकि ताकि ये कैंसिल आउट हो जाए। तो मेरा जो y बन रहा था क्या बन रहा था? वन प्लस two upon e की पावर टू एक्स माइनस वन, ठीक है। ये मेरा y की वैल्यू है। अब इससे इसको रिलेट कर सकते हो, स्क्वायर है ना, देखो ये इसका स्क्वायर है नेगेटिव साइन के साथ, ये और ये इसका क्या है, स्क्वायर है लेकिन नेगेटिव साइन के साथ। अगर आप डिफरेंशिएट कर रहे हो और, और कुछ मिल रहा था और कुछ नहीं मिल रहा था ना, ठीक है। ये इसका स्क्वायर है नेगेटिव साइन के साथ है, सिंप्लीफाई किया प्लस वन माइनस वन, ठीक है, एवरीथिंग फाइन, ठीक। तो क्या हम लिख सकते हैं, देखो dy by D x कहाँ गया, equals to one minus y square, इकलौता ये है, नहीं माइनस वाई स्क्वायर है, बट वो ई की पावर टू एक्स ऊपर आ रहा है ना, वन माइनस वाई स्क्वायर होगा। अगर मैं इसके स्क्वायर करके माइनस करता हूँ मुझे वैल्यू मिलेगी वन प्लस या टू इसका स्क्वायर माइनस फोर टाइम्स ई की पावर या यही होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आप लोग खुद करके देखना एक बार, one minus y square open करना, एग्जैक्टली तुमको यही मिलेगा। वाई क्या है, वाई ये है, वन माइनस ये स्क्वायर ओपन करोगे एग्जैक्टली आपको वो वाली वैल्यू मिलेगी, ठीक है। चलो आगे बढ़े, question number 84, x upon x minus y equals to log a upon x minus y, then dy by dx is equal to। अब थोड़ा सा इसको ना जिम्मेदारी से तुम्हें सॉल्व करना पड़ेगा वरना फंस जाओगे अच्छे से, ठीक है। अब दोनों साइड x माइनस वाई काट मत देना, क्यों नहीं काटना है, क्योंकि उधर लॉग लगा हुआ है, आपको dy by dx की वैल्यू निकालनी है। और आंसर देखो कैसा आ रहा है, फ्रैक्शन में आ रहा है, राइट, ऑप्शन में देखो फ्रैक्शन में आ रहा है। सो लेट्स सी क्या कर सकते हैं। हमारे पास x upon x minus y is equals to, इसको हम लिख सकते हैं log a minus of log of x minus y। सही बात है, कर सकते थे ऐसा, क्लियर है? क्यों किया, because property log m upon n लिखा है तो m log m minus log n, clear. इसको अलग नहीं कर सकते क्योंकि माइनस बीच में, अपॉन में होगा तो माइनस में जाएगा, माइनस में होगा तो अपॉन में नहीं जाएगा, डिफरेंट चीजें होती हैं, क्लियर है। सो ये अब डिफरेंशिएट हम डायरेक्टली कर सकते हैं, वी कैन डिफरेंशिएट। सो डिफरेंशिएशन करोगे, इधर आपको मिलेगा x माइनस वाई का होल स्क्वायर, जब और यहाँ पे आएगा denominator differentiation of numerator minus numerator into differentiation of denominator, correct. बात समझ में आ गई, क्लियर है ना? D N N D equals to ये हो जाएगा zero minus one upon x minus y into one minus d y by d x. कोई दिक्कत? ये भी समझ में आ गया होगा। बंद कर दो दरवाजा बेटा, बंद कर दो, बंद कर दो।
आई गया, चलो। ठीक है, ये वैल्यू मिल गई। अब इसको सिंप्लीफाई आप जब करोगे, देखो अब you can cancel एक पावर यहाँ से, एक पूरा वैल्यू यहाँ से कर सकते हैं, समझो ना। अब क्योंकि लॉग तो रह नहीं गया, अब हम कैंसिल आउट कर सकते थे। और एक चीज है यहाँ पे हम लोग अज्यूम करके चल रहे हैं x should not be equal to y, ठीक है, तो लिखने की जरूरत नहीं है ऑब्वियसली एग्जाम में, बट अजम्पशन हमारा यही है, क्योंकि अगर ये होगा तो डिनोमिनेटर्स जीरो हो जाएँगे, जो पॉसिबल नहीं है। क्लियर? अब बस सिंप्लीफिकेशन ही है, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो हमें मिलेगा x minus y minus x and plus में x times of dy by dx, clear, equals to, अब मैं थोड़ा सा जुगाड़ लगा के x minus y इधर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, x minus y उधर मल्टीप्लाई किया, और क्योंकि ये माइनस साइन के साथ था तो I can also से भाई ये dy by dx minus one है, माइनस अंदर ले लिया, कोई दिक्कत? स्टेप समझ में आया? माइनस साइन मैंने अंदर ले लिया, या आप ओपन करोगे तो माइनस वन प्लस में dy by dx आता, वही बात है। तो इसको इस x minus y से मल्टीप्लाई करेंगे, तो जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो देखो x x तो पहले यहाँ से कैंसिल आउट हो गया, तो आपके पास बचा minus y plus x dy by dx equal to, यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे तो x into dy by dx minus x and minus में y dy by dx and plus में y। Clear? अब सोचो कि काट दे, कटेगा थोड़ी ना, राइट? लेकिन एक चीज कटेगी, ये है ना, एक चीज तो कट गई है। अब हमें क्या मिला यहाँ से, हमें ये मिला कि सब कुछ इधर ले सकते हैं जो उसमें नहीं इंक्लूडेड है, तो हमें मिल जाएगा, आ, इसको इधर ले आओगे तो y of dy by dx, ठीक है, इसको हम इधर ले आए, बाकी को उधर ले जाओ, तो ये आ जाएगा टू वाई माइनस एक्स, ठीक है, two y minus x, y एक था, एक और इधर ले गए, प्लस में टू वाई हो गया, एक एक्स माइनस में तो माइनस एक्स हो गया। सो I can also से कि भाई जो मेरी dy by dx की वैल्यू है that is, इसको डिवाइड करोगे तो क्या मिलेगा, two minus x upon y, ये मिलेगा। वाई को डिवाइड किया इस साइड तो two minus x upon y, option कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी। मैं आंसर देख भी नहीं रहा, वैसे कर रहा हूँ, बाद में देखा, ठीक है, समझ में आया कैसे आया? तो एक एक स्टेप यहाँ पे इंपॉर्टेंट था। आपको ये करना जरूरी था क्या कि मैं लॉग ए और इसको अलग अलग करूँ? बिल्कुल नहीं, आप यहीं पे डिफ्रेंशिएट करते, कोई बात नहीं, ठीक है, कोई भी अच्छा, लेकिन उसमें आपको प्रॉब्लम ये होती कि आपको फिर क्वोशेंट रूल लगाना पड़ता दोबारा, क्योंकि भाई डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्वोशेंट रूल लगाना पड़ेगा, तो इसलिए पहले ही अलग कर लो भाई, लॉग की प्रॉपर्टीज पता है तो करो, इधर भी लॉग होता मैं वही करता, था नहीं तो कुछ कर नहीं सकते, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर 87 में I guess ये लिखा हुआ है कि y is equals to log base में x square है, बेस में एक्स स्क्वायर है और इसके अंदर लिखा हुआ है L N of x, base में एक्स स्क्वायर है और अंदर लिखा हुआ है L N of x, then F dash E बताना है, मतलब कि इसका dy by D x निकालना है at x equal to E पर, ठीक है। तो अगर आप ऐसे डायरेक्टली भी लिखते हो this is F dash x तब भी चलेगा। तो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ एक्स की पहले तो वो करना है, ये एफ एक्स है आपका, सबसे पहले क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है। लेकिन डिफ्रेंशिएट तब तक नहीं होगा जब तक बेस में ई ना हो। जितना भी आपका डिफ्रेंशिएशन वर्क करता है लॉग पे, उसमें बेस में क्या होना चाहिए, बेस में आपका ई होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे it should be written as f x equals to log base e पे l n x, log base e पे l n x divided by, divided by log base e पर x square. Now this works, ठीक है। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या था, बेसिकली चेंज ऑफ बेस वाला फॉर्मूला था। अगर मैं लिखता हूँ log base of a b तो ये बन जाता है log b upon log a। जो भी बेस होता है उसको हम अलग-अलग करके डिफरेंट बेसिस लिख सकते थे यहाँ पे, तो वही हमने यहाँ पे किया भी, ठीक है। इसके बाद आपका क्या लगेगा, आपका लगेगा प्रोडक्ट रूल। यहाँ पे क्या लगेगा, प्रोडक्ट रूल लगेगा। आई डोंट नो ये नंबर दिया क्या है, don't know, L O X लिखा है, एल एन एक्स लिखा है, एल एन एक्स ही होगा आई गेस। अब इसको जब, अ, वो लगाओगे, क्वोशेंट रूल से सॉल्व करोगे, आपको डिनोमिनेटर में मिलेगा log base e x square का होल स्क्वायर। यहाँ पे आ जाएगा, देखो डी एन डी होता है, डिनोमिनेटर एज इट इज रखोगे तो log base e x square आ जाएगा इनटू डिफरेंशिएशन ऑफ दिस। जब इसका डिफरेंशिएशन करोगे आपको मिलेगा, देखो इसका आता है one upon log x, L N x का मतलब क्या है, log x simply base e पर, इनटू इसका डिफरेंशिएशन वन अपॉन एक्स हो जाएगा, बीच में आएगा माइनस साइन। आप जो न्यूमरेटर में था उसको एज इट इज लिख दो, जो न्यूमरेटर में था उसको एज इट इज लिख दो और इसका डिफरेंशिएशन करो। जब इसका डिफरेंशिएशन करोगे आपको मिलेगा वन अपॉन एक्स स्क्वायर, लेकिन ये एक्स नहीं एक्स स्क्वायर था तो टू एक्स भी एक्स्ट्रा आएगा, तो ये ले देके आपकी पूरी वैल्यू आ रही है, ये आपकी एफ डैश एक्स की वैल्यू आ गई। अब आपको इसमें खाली ई रखना था, जहां जहां एक्स से ई रखोगे तो देखो ये बन जाएगा आपका, ये वन बन गया, लॉग बेस ई और ई का स्क्वायर वो टू आ जाएगा, सॉरी रख देते हैं log base e into e का square into one upon log e into one upon e minus में, दिस विल बी माइनस में यहाँ पे, अ, लॉग ई दिया हुआ था, लॉग ई बेस में, अब लॉग ई लोगे तो ये वन आ जाएगा, ठीक है। अब वन के साथ कुछ भी लिखा हो, लॉग वन के साथ कुछ भी लिखा हो, ये पार्ट जीरो हो गया। डिनोमिनेटर में तुम्हारे पास बचा लॉग बेस ई पे ई का स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक है। तो फाइनल आंसर बेसिकली तुम्हारा ये आ रहा है। तो इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, थोड़ा सा इसको और सिंप्लीफाई करोगे, मतलब करोगे तो ये देखो ई स्क्वायर यहाँ पे टू मिल जाएगा, इंटू वन अपॉन वन हो गया, इंटू वन अपॉन ई हो गया, डिवाइडेड बाय ये आपका यहाँ पे भी टू मिलेगा, टू का स्क्वायर होता है फोर, तो यहाँ आएगा overall one upon two E answer में, वन अपॉन टू ई है ऑप्शन में, बिल्कुल है। तो हमने जो अज्यूम किया था वो सही था।
वन अपॉन टू ई होगा आंसर में। इट जस्ट डिफ्रेंसिएशन और कुछ भी नहीं है, बहुत आसान है। तो क्वेश्चन यहाँ मैं सही से ढंग से लिख दे रहा हूँ, उसमें लिखा नहीं है। लॉग बेस एक्स स्क्वायर पे ब्रैकेट के अंदर लॉग एक्स लिखा है। अगर बेस नहीं दिया है यानी बेस ई हमने लिया हुआ है, ठीक है, बेस अगर नहीं दिया हुआ है तो हम बेस ई अज्यूम करके चल रहे हैं। तो अंदर देखो बेस नहीं दिया तो इसका बेस क्या होगा, बेस ई होगा। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 88 एंड 89। अब 88 किया हुआ क्वेश्चन है, जी जीरो की वैल्यू इतनी है, जी डैश जीरो कितनी है, देन एफ डैश जीरो बताना है। तो देखो एफ एक्स दिया आपको, ऐसे क्वेश्चन कराने चाहिए। एफ एक्स की वैल्यू है ई की power x into g x, right. अब हमको एफ डैश एक्स निकालना है। बेसिकली है तो ये एक अलग फंक्शन, ये अलग फंक्शन है। क्या होता है भाई, एक फंक्शन को रोको, दूसरे का डिफरेंशिएशन यानी जी डैश एक्स हो जाएगा, प्लस दूसरे को रोको, पहले का डिफरेंशिएशन यानी पी, यहाँ पे भी क्या आएगा, ई की पावर एक्स आएगा। बात समझ में आई? एक को रोको दूसरे को रोको। अब आपसे पूछा एफ डैश जीरो की वैल्यू, तो बेसिकली क्या होगा, ई की power zero g dash zero plus g of zero into e की पावर जीरो, यही होगा। वैल्यूज रख देते हैं भाई, ये होगा वन इंटू जी डैश जीरो की वैल्यू है वन प्लस ये टू दिया है और इंटू वन, तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा थ्री। तो एफ डैश जीरो की वैल्यू कितनी आ गई, three, which is option number C. Okay, question 89 देखो, यहाँ पे क्या करोगे, डिफरेंशिएशन ही तो करना है यार, दो फंक्शंस हैं, आराम से हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, डिफरेंशिएशन ही तो है। देखो क्वेश्चन नंबर 89, शीट सबके पास है, तो यहाँ पे दिया है भाई e की power x plus y equals to x y, ये दिया है, और d y by d x की वैल्यू निकालनी है। तो उससे पहले इसको प्रॉपर फॉर्म में लिखते हैं, ये होगा e की पावर x इंटू ई की power y is equals to x y. कोई दिक्कत? क्या लिखेंगे, differentiating with respect to x, differentiating with respect to x. जब ये आपने काम किया तो यहाँ मिलेगा देखो e की पावर x, इसको रोका, इसका डिफरेंशिएशन किया, तो ये आ जाएगा e की power y dy by dx, क्यों? क्योंकि हमने इसका डिफरेंशिएशन किया है। क्लियर? प्लस e की power y as it is लिखा और e की पावर x का डिफरेंशिएशन कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। इक्वल्स टू, यहाँ पे x को रोकोगे, y का डिफरेंशिएशन करोगे क्या मिलेगा, dy by dx, plus y को रोकोगे, x का डिफरेंशिएशन करोगे कुछ भी नहीं मिलेगा, ये आ गया। क्लियर है? अब देखो dy वाले dx वाले टर्म्स एक तरफ कर लेते हैं और नॉर्मल वाले एक तरफ कर लेते हैं। तो अगर मैं dy by dx वाले टर्म्स ले लूं कॉमन, तो यहाँ पे मेरे को क्या कॉमन मिल रहा है, ये मिल रहा है e की पावर x प्लस वाई, ऐसे ही लिख दो कोई दिक्कत नहीं, माइनस एक्स, करेक्ट, इसको इधर ले आए, equals to y minus, equals to y minus, e की पावर एक्स वाई, छोड़ो, अच्छा y minus आ, इसको क्या लिख सकते हो? अच्छा सोचो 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 थोड़ा सा और यहाँ पे जुगाड़ करके देखते हैं। ये क्या हो गया, e की power x plus y d y by d x plus e की power x plus y equals to x d y by d x and plus में y। ऑप्शंस देखो, कहीं भी e का मेंशन, मेंशन ही नहीं है, है क्या? नहीं है। तो क्यों नहीं है? क्योंकि जितने भी ये वाले टर्म्स हैं क्या बन सकते हैं, एक्स वाई बन सकते हैं, क्योंकि मेरे को बोला हुआ है कि e की पावर x प्लस वाई क्या है, एक्स वाई, तो हर जगह क्या लिख देंगे, एक्स वाई लिख देंगे। तो इसको, इसको अगर मैं d y by d x वाले टर्म्स को मैं साथ ले आऊं, पहले लिख दो वरना इसमें फिर कंफ्यूज हो गए भाई, x y d y by d x plus x y equals to x d y by d x plus y, ठीक है। अब अगर मैं इसको इधर कॉमन लेता हूं तो d y by d x मुझे कॉमन मिल जाएगा, यहां लिख लेते हैं ऊपर, या इसको ही हटा लो, कोई जरूरत नहीं इसकी, अब साइड हो, अच्छा इधर जाने इधर जाओ, ये तो भाई क्या खेल रहा है। चलो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो यहाँ पे क्या आ जाएगा, it will be d y by d x common, हमें मिलेगा x y minus x equal to y इधर है और इधर आके एक एक्स वाई आ रहा है, क्लियर। अब हमें मिल रहा है d y by d x y common one minus x, correct, divided by x common, x common one minus, uh, y minus one, y minus one, clear. ये आंसर आएगा। सो, कोई ऑप्शन है ऐसा? बिल्कुल है, पहला वाला, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन। क्वेश्चन नाइनटी, कॉस एक्स की पावर एक्स है, कॉस एक्स की पावर एक्स को डिफ्रेंशिएट करना है, तो वही अपना प्रोडक्ट रूल, मेरा प्रोडक्ट रूल नहीं, sorry chain rule, chain rule लगाना पड़ेगा। तो आंसर क्या आएगा, मेरे हिसाब से आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। भाई रटा हुआ नहीं है क्योंकि आता ही है, एक्स की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन होता है एक्स की power x one plus log x, right. Chain rule से, चेन रूल से हम इसको करते देखो क्वेश्चन नाइनटी, तो यहाँ पे अगर आपको दिया है y is equal to cos x की पावर x दिया हुआ है, करेक्ट। अगर मुझे इसको डिफरेंशिएशन करना है तो dy by dx क्या आ जाएगा, dy by dx will be cos, cos का हो जाएगा माइनस साइन ऑफ x की पावर x, एंगल सेम रहता है, फिर जो एंगल है उसको डिफरेंशिएट करते हैं, एंगल का डिफरेंशिएशन ही होता है x into x plus x log x, x की पावर x, सॉरी ये होता है आपका x की पावर x, x की power x one plus log x, ये इसका डिफरेंशिएशन होता है। आई गेस हमने किया हुआ है क्लास में, ये किया है ना, नहीं किया अभी तक, तो ये तो डायरेक्ट आंसर आ गया इसका, क्योंकि अगर आपको x की पावर x का पता है तो कर लोगे। अब x की पावर x का कैसे होता है वो समझो, x की पावर x लिखा हुआ है, अब ये मत करना कि बेटा dy by dx x आगे ले आए, x into x minus one कर रहे हो, ये नहीं करना, वो x की पावर n का होता है, ये वेरिएबल की पावर वेरिएबल है, राइट। तो ये डायरेक्टली हम नहीं कर सकते। तो करने के लिए हमें क्या लेना है, हमें लॉग लेना है। तो log y equals to x times of log x। ये बात समझ में आई कैसे किया भाई? X पावर लॉग में x की पावर x था, तो जो x पावर थी वो आगे आ गया, ये x बन गया इधर, और log x as it is आ गया। इधर भी लॉग, क्योंकि दो, लॉग ले रहे हो दोनों साइड लेना, एक तरफ तो ले नहीं सकते। तो जब डिफरेंशिएशन करोगे ये मिलेगा one by y d y by d x, क्योंकि ये y था, राइट, इज इक्वल टू यहाँ क्या लगेगा, प्रोडक्ट रूल। तो x into log x का differentiation one upon x plus log x into x का डिफरेंशिएशन वन। तो क्या आ जाएगा, dy by dx की value will be equal to y into one plus log x, correct. और y क्या था बेटा, x की पावर x था into one plus log x। तो x की पावर x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, x की power x one plus log x, जो मैंने देखो डायरेक्टली लिख दिया था यहाँ पे। क्लियर? कोई डाउट बेटा नहीं है? तो वो क्वेश्चन तो उतना ही था, ये मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा बताया आपको ताकि वो क्वेश्चन हो पाए, ठीक है। अब कोई भी x की पावर x देखो दिया हुआ है, क्वेश्चन 92 दिख रहा है, x की पावर x की पावर x है, तीन बार है, तो दो बार लॉग लेना पड़ेगा। जब तीन बार होगा तो लॉग कितनी बार लेना पड़ेगा, दो बार। तो यहाँ पे देखो लिखा है y is equals to three plus x divided by one plus x या x प्लस वन लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और यहाँ लिख देंगे टू प्लस थ्री एक्स, ये लिखा हुआ है। तो जब आप लॉग लोगे इधर बनेगा log y is equals to two plus three x into log of three plus x upon x plus one. चाहो तो यहीं पे कर सकते हो, बट मैं सलाह ये दूंगा कि इसको अलग अलग कर लो। अलग अलग करने का मतलब क्या है, ये है कि भाई आपको दिया है log y is equals to two, three plus two x लिखो, this is three plus two x only, और ये जो चीज है ब्रैकेट के अंदर I can write it as log of x plus three minus log of x minus x plus one. अब ये क्यों कर दिया, ताकि क्वेश्चन हमारा थोड़ा इजी हो जाए, ठीक है। प्रोडक्ट रूल क्या कहता है, प्रोडक्ट रूल ये कहता है कि भाई एक को रोको दूसरे को डिफरेंशिएट करो, दूसरे में इसको रोकना इसको डिफरेंशिएट करना, ये अलग प्रोडक्ट हो गया, ये अलग फंक्शन हो गया, ठीक है, ये अलग है ये अलग है, दो हम फंक्शन लेके चल रहे हैं। तुम्हें अगर मल्टीप्लाई करना है तब तुम्हें दो बार प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, नॉट फीसिबल ना। तो पहले क्या सॉल्व कर लो, डिफरेंशिएट कर लो। तो यहाँ पे क्या आएगा, this will be one upon y d y by d x equals to, इसको रोकते हैं थ्री प्लस टू एक्स आ जाएगा और इसका डिफ्रेंसिएशन करते हैं, इसमें आपको मिलेगा one upon x plus three minus one upon x plus one. Clear?
ठीक है, इसका डिफरेंशिएशन वही मिलेगा सीधा सीधा, और क्योंकि वो लीनियर नंबर है x है खाली, तो दोबारा डिफरेंशिएशन करने की चेन रूल की जरूरत नहीं है। फिर यहाँ पे प्लस साइन के साथ ये जो ब्रैकेट में मैंने लिखा था इसको अलग अलग करने की भी जरूरत नहीं थी। I can write log three plus x upon x plus one, ठीक है, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ ना, कोई फर्क नहीं पड़ता। और इनटू अब ये वैल्यू जो आएगी इसका डिफरेंशिएशन होगा जो होगा टू, क्या होगा, टू होगा, राइट। थ्री प्लस टू एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, टू होगा, जीरो प्लस टू। तो यहाँ पे अब सिंप्लीफाई अगर आप करोगे तो आपको मिलेगा d y by d x, d y by d x equals to, okay कहाँ गया क्वेश्चन, सिंप्लीफाई हो जाएगा या सब कुछ कट पिट देना, सब कुछ कट पिट जाएगा। ये आपका आएगा y, y मतलब ये वाली क्वांटिटी, तो इधर आ गया y यानी कि three plus x upon x plus one into two plus three x, ठीक है। हमें एफ डैश जीरो निकालना है, यानी x की वैल्यू क्या रखनी है, ऐसे रख दो यार, छोड़ो, d y by d x है और यहाँ पे d y by d x क्या आ जाएगा, d y by d x equals to, this will be, रख लो यार, three plus x divided by one plus x, इस पूरे की power two plus three x into this whole thing, into this whole thing, तो थ्री प्लस टू एक्स, और यहाँ पे कुछ करने की भी हमें जरूरत नहीं है क्योंकि सिर्फ हमें वैल्यू रखनी है, x plus three minus one upon x plus one, ठीक है। If you want to simplify you can, ये क्या आ जाएगा बेटा, x plus one minus x minus three divided by x plus three into x plus one, clear. और प्लस में twice of log x plus three divided by x plus one, ठीक है, ये आ जाएगा। रखा x को जीरो, भाई x को अगर आप जीरो रखोगे तो ये क्या मिलेगा, दिस विल बी थ्री का स्क्वायर ब्रैकेट में थ्री इंटू ये आ जाएगा जीरो रखा one minus three minus two, minus two upon three, correct, minus three two upon three plus twice of log three, log three का स्क्वायर, लॉग थ्री का स्क्वायर नहीं लॉग नाइन आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई रख के जहां पे मैंने x को जीरो रखा, कोई दिक्कत ये आ रहा है सबका, आ रहा है। अब इसको देखो सिंप्लीफाई करोगे, देखो यहाँ से थ्री थ्री तो कैंसिल हो जाएगा आपका, ये वाला थ्री थ्री तो कैंसिल हो गया, माइनस टू बचा, minus two and nine minus eighteen आ गया, दिस इज माइनस एटीन, और ये थ्री का स्क्वायर इधर मल्टीप्लाई होगा, नाइन मल्टीप्लाई होगा, तो, अ, जब नाइन आपने मल्टीप्लाई किया, इन्होंने क्या किया है, देखो नाइन मल्टीप्लाई किया तो plus nine times log nine. अब इंस्टेड ऑफ टेकिंग दैट हमने क्या किया, इसका स्क्वायर इन्होंने कॉमन लिया, right, something like that, okay. तो यहाँ पे they wrote log 3 का स्क्वायर, कोई दिक्कत? 3 में है ना, log 27 log 3 27 है, 3 का स्क्वायर 9 हो गया एंड 3 का स्क्वायर समथिंग जैसे x प्लस 3, 3 का स्क्वायर 9 ठीक था, log 9 हो गया, 3 का स्क्वायर ठीक 18 आएगा, सही तो है। कुछ गलत कर रहे क्या? कोई वैल्यू गलत तो नहीं रखी? देख लो एक बार क्रॉस चेक कर लेना, कोई गलत वैल्यू तो नहीं रखी मैंने। 3 प्लस एक्स 2 का स्क्वायर, ओके, 3 स्क्वायर 9 हो गया, दैट्स फाइन। यहाँ पे 0 रखा, 0 प्लस 1 माइनस 3 माइनस 2 आ गया, that is also fine. 0 and 0 3 आ गया, that is also fine, everything's okay. ये आंसर आएगा, ठीक है, यही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 92, तो 92 में बोला dy by dx of x की पावर की पावर x की उसकी power x, so y is equals to x की पावर x उसकी भी पावर x, ये दिया हुआ है। तो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले log y लेंगे, तो जो भी इसकी पावर होती है यानी x की पावर x ये आगे आ गया और log x अंदर आ गया, कोई दिक्कत? अभी भी हमारा जो था पर्पस वो सॉल्व नहीं हुआ, हुआ क्या? नहीं हुआ। सो अगेन क्या करेंगे हम लोग, log दोबारा से लेना पड़ेगा। तो जब हम log लेंगे तो मिलेगा log of log y, log of log y मिलेगा is equals to, अब देखो इसमें अगर आप log लोगे तो ये मल्टीप्लीकेशन में नंबर है, तो नंबर अलग अलग हो जाएगा नंबर के मल्टीप्लीकेशन में। तो मैं क्या ले रहा हूँ बेसिकली, मैं ले रहा हूँ log of x की power x into log x, correct, ये ले रहे हैं। Log दोबारा इसका लिया तो ये आया। अब log a into b कितना होता है, log a plus log b, so this will be, this can be written as log x इसकी पावर यहाँ पे x आगे आ जाएगा plus log of log x इधर आ गया, तो बेसिकली log दोनों में सेपरेट हो गया। और इधर तो था ही आपका log of log y। अब डिफरेंशिएशन जब करोगे बहुत ही ज्यादा ट्रिकी हो जाएगा डिफरेंशिएशन, क्योंकि वो होगा log of something का क्या डिफरेंशिएशन होता है, 1 upon something, 1 upon log y, जो समथिंग है उसका। अब वापस से log y का डिफरेंशिएशन 1 अपॉन y होता है, ठीक है, और क्योंकि ये y था इसलिए dy by dx। Same इधर भी, इसका आपको मालूम है क्या आएगा, इसका आएगा आपका x, uh, log x का differentiation 1 plus log x, this is 1 plus log x, correct, 1 plus log x plus again 1 upon log x into 1 upon x, ये इसका डिफरेंशिएशन आ रहा है। इसको सिंप्लीफाई करोगे आपको आंसर मिल जाएगा। क्लियर? अब log y की वैल्यू यहाँ पे रखी है तो x की पावर x की पूरी log y की वैल्यू यहाँ पे रखनी पड़ेगी। So it's a lengthy question, not in your course, but still मैंने बता दिया। क्वेश्चन नंबर 93, आप log लोगे तो ये देखो x की पावर p दिया है और y की पावर q दिया है, कहाँ गया है, x की पावर p y की power q is equals to x plus y, अब पावर में p प्लस q, तुमको dy by dx निकालना है। सबसे पहले log लो, तो log के अंदर x की पावर p प्लस y की पावर q हो गया इक्वल्स टू, ये जो पावर थी ये आगे आ गई और यहाँ पे आ गया log of x plus y, करेक्ट? समझ में आया? पावर जो होती है आगे आ जाती है, लॉग ये अलग अलग, ये अलग नहीं हो सकता, ये अलग हो सकता है। तो यहाँ आ जाएगा आपका लॉग ऑफ x की पावर p, तो p को आगे ले लेंगे, राइट? X की पावर p का मतलब क्या है, p को आगे ले लिया, प्लस साइन के साथ q log y is equals to p plus q into log of x plus y। कोई दिक्कत यहां तक नहीं है? Differentiate with respect to x only, तो ये आ जाएगा आपका p by x plus q upon y into dy by dx, क्योंकि ये y था, ठीक है। दिस इज इक्वल्स टू, ये सिंपल सा p प्लस q ही आएगा और कोई प्रोडक्ट रूल नहीं लगाना है। क्यों नहीं लगाना? क्योंकि ये नंबर है, ये क्या है आपका नंबर, नंबर इंटू समथिंग को प्रोडक्ट रूल लगाना होता है। लिखा तो फाइव लॉग एक्स, तो क्या प्रोडक्ट रूल लगाते? फाइव लिखते, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन अपॉन एक्स लिखते। अब इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा बेटा? One upon x plus y होगा, करेक्ट? लेकिन क्योंकि ये एक्स नहीं एक्स प्लस वाई था, तो डिफरेंशिएट ये वापस से होगा, क्या मिलेगा? One plus d y by d x. Clear? बोलो, समझ में आ रहा है? तो बेसिकली मेरे पास क्या आ रहा है, मेरे पास एक ये आ रहा है, ये वाली वैल्यू है, I have p by x, I have q by y, d y by d x. अब थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करने में दिमाग खराब हो सकता है तुम्हारा, ये पूरा नंबर है, तो I can say by p plus q by x plus y into one, एक तो ये वैल्यू मिल गई, plus p plus q upon x plus y into d y by d x. बात समझ में आई? ये पूरी वैल्यू इंटू वन और ये पूरी वैल्यू इंटू दिस, तो ये अलग अलग हमने कर लिया। अब d y by d x वाले टर्म्स एक तरफ और नॉर्मल वाले टर्म्स एक तरफ ले लेते हैं। तो जब आपने ये काम किया, इसको हटा दूं, देखो इसकी नीड नहीं हमें, dy by d x एक तरफ ले लो, तो कहीं भी ले लो, किसी को भी कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं इसको इधर ले आता हूँ, dy by d x इधर ले आता हूँ। तो जब मैं इधर लाऊंगा तो देखो क्या मिलेगा मुझे, मिलेगा p upon q minus p plus q divided by x plus y equals to dy by dx common, dy by dx common है, यहां से मेरे को यही मिल रहा है भाई p plus q upon x plus y, लेकिन माइनस में q upon y, माइनस में q upon y। It just simplification यहां से, राइट। नीचे क्या मिल रहा है आपको, देखो नीचे आपको मिलेगा q into x plus y मिलेगा, q into x plus y, और ये इससे मल्टीप्लाई होगा, तो मल्टीप्लाई होकर मिलेगा भाई p x plus p y minus p q और माइनस में q square is equals to d y by d x. और यहां पे भी क्या मिलेगा आपको, मिलेगा p y plus q y minus q x minus q y divided by x plus y into ये क्या था, y था, p by q और q by y, ठीक है, इंटू y। अब दोनों साइड से ये x plus y can be cancel out कर सकते हैं, दोनों साइड से x plus y को हम कैंसिल आउट भी कर सकते हैं। क्या और कुछ कॉमन लेके कैंसिल आउट कर सकते हैं? नहीं कर सकते, नहीं कर सकते ना। तो भाई dy by dx की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये चला जाएगा न्यूमरेटर में, तो और तो आई गेस कुछ क्या कॉमन आ नहीं रहा था, आ रहा था क्या? नहीं आ रहा था। ये इधर चला जाएगा y into p x plus p y minus p q minus का क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाय इधर आएगा q into p y plus q y minus q x and minus में क्यू वाई, ठीक है। इधर चार टर्म्स, इधर भी चार टर्म्स आने चाहिए ना, लेकिन चार टर्म आ रहे, चार टर्म आ रहे, ठीक है। इधर एक्स वाई पी का स्क्वायर, ठीक है, everything fine, x y square, ठीक है, ये आपका आंसर होगा, ठीक है। लेंदी स्टिल आंसर तो है। एनी doubts? अब इसको आप अलग नहीं कर सकते थे, ये log x plus log y नहीं लिख सकते थे, क्लियर है ना। 94 इसमें बोला गया है कि y is equals to e की पावर x प्लस e की पावर x प्लस e की पावर x एंड सो ऑन, ठीक है। ये इन्फिनाइट सीरीज जा रही है। तो भाई यहां से भी ये क्या कहलाएगा, ये भी तो y होगा पूरा, एकदम आइडेंटिकल है कि नहीं है? एकदम आइडेंटिकल है। तो मैं ये कह सकता हूं कि ये लिखा है y इक्वल्स टू e की power x plus y, can I say this, right? तो यहां से आप जब सिंप्लीफाई करोगे तो कैन आई से, दोनों साइड लॉग ले लें, तो log y is equals to x plus y into log e one होता है, लॉग ई कितना होता है वन। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे आपको मिलेगा one upon y dy by d x equals to one plus dy by d x, correct? X का डिफ्रेंशिएशन वन, y का भी वन होता है, लेकिन y है तो dy by d x एक तरफ ले लोगे, तो आप जब dy by dx को एक तरफ लोगे तो यहाँ मिलेगा one upon y minus one equal to one, तो वन माइनस वाई आ जाएगा, तो dy by dx की वैल्यू आपको मिल जाएगी यहाँ से y into one minus y, ठीक है, y into y upon one minus y. Clear? कैसे आया, समझ में आ गया कि नहीं आया? Option number B. Question number 95, अब यहाँ पे आपको डेरिवेटिव निकालना है इसका, cos inverse of sine square root में one plus x by two plus x की पावर x, करेक्ट, ये है with respect to x at x equal to one, x equal to one रखना है, डिफरेंशिएशन के बाद क्या करना है, x को उठा के वन रखना है। अब इंटरेस्टिंग, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग चीज है, ये ऐसे सॉल्व नहीं होगा। अगर आप cos इनवर्स x का फॉर्मूला लगाने जाओगे, d by d x of cos inverse x कितना होता है बच्चों, minus one upon square root of one minus x square. अब भाई ये तो x की जगह बताओ कितना गंदा सा एक्सप्रेशन दिया है, क्या वो लिखोगे बैठ के? नहीं लिखोगे ना, तो दिमाग चलाओ थोड़ा सा, क्या मैं इसको कॉस में कन्वर्ट कर सकता हूं? बिल्कुल कर सकता हूं। कैसे? This can be written as cos inverse cos inverse, या फिर ऐसे देख लो, can I write it as pi by two minus sine inverse minus sine inverse of sine of square root of one plus x by two plus x की पावर x। ये कर सकते थे, cos inverse theta equals to pi by two minus sine inverse theta. सबसे बेस्ट अप्रोच ये थी। तो यहाँ से आपको देखो पाई बाई टू मिल जाएगा, साइन इनवर्स साइन कट गया, क्या मिलेगा, स्क्वायर रूट ऑफ, ऐसे भी लिख सकते हो इसको अलग अलग, one upon root two into square root of one plus x. Can I write it like this? Root two तो नंबर है, अलग कर सकते थे, और प्लस एक्स की पावर एक्स, ये है आपका मेन फंक्शन। तो d y by d x कितना आ जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा जीरो माइनस वन अपॉन ये रूट टू, और इसका डिफ्रेंसिएशन होता है one upon two root x plus one, right. अब क्योंकि ये लीनियर फंक्शन है, एक्स प्लस वन है, इसका डिफ्रेंसिएशन करोगे वन ही आएगा, कोई मतलब नहीं है। और इसका डिफ्रेंसिएशन होता है कितना, एक्स की power x into one plus log x. अभी सीखा था, अभी भी सीखा था ना। सो, हमें क्या रखना है, at x equal to zero d y by d x, हाँ sorry d y by d x at x equal to one रखना है। तो यहाँ पे आएगा minus one upon root two, आपने वन रखा तो into one upon two root two मिल जाएगा, one plus one root two हो गया, प्लस वन की power one into one plus zero, log one is always zero. तो ये आपका कितना बन जाएगा, तो रूट टू टू बन गया, ये माइनस वन बाई फोर बन गया और ये वन हो गया। तो आपको आंसर मिल रहा है one minus one by four, तो answer is basically three by four, option number A. ठीक है, समझ में आया? कोई दिक्कत? लेंदी क्वेश्चन इतना आसान बना दिया। तो यहाँ पे देखो, या तो आप क्वोशेंट रूल लगाने की सोचोगे, बिल्कुल कर सकते हो। बेस्ट क्या है, प्रोडक्ट रूल लगाओ। प्रोडक्ट रूल कैसे लगाओगे, देखो आपको दिया हुआ है y equals to sine inverse x upon x दिया है, so why not take it as one upon x into sine inverse x, correct? मतलब क्वोशेंट रूल। तो यहाँ पे क्या होगा, पहले तो इसको रोकते हैं and differentiation of this sine inverse x, तो into one upon square root of one minus x square plus दूसरे वाला sine inverse of x and one upon x का डिफरेंशिएशन क्या होता है बेटा, इंटीग्रेशन होता है, तो इंटीग्रेशन पहले पहुँच गई, क्या होता है, minus one upon x square. Straight forward formula था, तो वन अपॉन एक्स का differentiation is minus one upon x square, तो यहाँ लिखोगे minus one upon x square. Clear? कैसे आता है ये सब समझ में आता है कि नहीं? करा हुआ है फिर भी भूल गए, तो दो तीन चीजें याद रखो। तो ये क्या निकाला, d y by d x एक लाइन में, तो एक एक लाइन के क्वेश्चंस होते हैं सब। आप उसमें आप शो करना है कि इसको रोको, d by d x of sine inverse x लिखा, फिर sine inverse x d by d x of, वो तुम्हारे ऊपर है। अब वो डिपेंड भी करता है कितने नंबर का क्वेश्चन है। ऐसे एमसीक्यू आता है तो भाई करो, आगे बढ़ो, नहीं दो नंबर का है तो दो तीन स्टेप भाई दिखा देना, है ना, नंबर भी देना है टीचर को। तो इस तरीके से डायरेक्टली सॉल्व हो जाए। कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है यहाँ पे, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। चलो सिंप्लीफाई करने के लिए क्या क्या कॉमन लेंगे, कुछ वन अपॉन एक्स कॉमन ले सकते हो, जरूरत है कुछ, कौन सा ऑप्शन बताओ भाई, सिंप्लीफाई करो, करो सिंप्लीफाई।
कुछ कॉमन नहीं आएगा। बताओ सिंप्लीफिकेशन से क्या आ रहा है आंसर? एलसीएम क्या आएगा? एक्स स्क्वायर और one minus x square, correct. यहाँ पे किसकी कमी थी? एक्स की कमी थी, तो उसको मल्टीप्लाई कर दो, राइट। और यहाँ पे किसकी कमी थी? रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर की कमी थी, एक्स स्क्वायर तो था उसके पास, रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर की कमी थी, तो minus sign because of this minus, और रूट में one minus x square into sine inverse x. अब बताओ कौन सा मैच कर रहा है? ऑप्शन नंबर ये सी में ये टू क्यों दिया हुआ है? डी कर रहा है। Option number D is matching, ठीक है। So option D is the answer. अगर एमसीक्यू आता, वरना ये कर लेना बेटा, सिंप्लीफाई तो कर ही लेना। 122 differentiation of x into sine inverse x का whole square plus twice of root में 1 minus x square into sine inverse x and minus two x is equal to what? Difference, इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो क्या मिलेगा, ये पूछा गया है। तो डिफरेंशिएशन करो, चलो कुछ कॉमन आएगा, sine inverse x you can take common, but कोई फायदा नहीं है, डिफरेंशिएट कर दो सीधा सीधा। यहाँ पे बेसिकली तीन फंक्शन है, एक फंक्शन ये, एक फंक्शन ये, एक फंक्शन ये, तीन फंक्शन। जब भी प्लस माइनस से अलग अलग हो तो अलग अलग लेके उसको कर सकते हो। तो यहाँ पे you given with x sine inverse x का होल स्क्वायर एंड प्लस में twice of root one minus x square into sine inverse of x and minus में टू एक्स, ये वैल्यू दी है। सो एज सच तो इसमें कोई फॉर्मूला नहीं बन रहा, डायरेक्टली डिफरेंशिएट करो तो इससे ज़्यादा सिंप्लीफाई कर होगा नहीं, तो ये लिखोगे d y by d x, इसको अलग डिफरेंशिएट करो, इसको अलग करो और इसको अलग करो और साथ में लिख दो, क्या दिक्कत? You can do that, then do that, ठीक है। कैसे भाई, एक्स और साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, अलग अलग मैं करके दिखाता हूँ। D by d x of, d by d x of x into sine inverse of x का होल स्क्वायर। अगेन क्या लगेगा, प्रोडक्ट रूल। प्रोडक्ट रूल से क्या लिखोगे, एक्स एज इट इज रखा, इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो twice of sine inverse x और साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन चेन रूल से कितना आएगा, रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर। कोई दिक्कत? प्लस साइन लगाओगे, अब साइन इनवर्स एक्स का whole square as it is रखना और एक्स का डिफरेंशिएशन इज वन, तो ये आ गया पहला वाला। दूसरे में ये दिया था तो अगेन क्या लगेगा, प्रोडक्ट रूल लगेगा, तो d by d x of two तो बाहर रख लो, कोई दिक्कत नहीं, square root of one minus x square into sine inverse x. भाई इसका डिफरेंशिएशन करो, पहले इसको रोकते हैं, वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा इंटू साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, अब ये अलग फंक्शन अलग फंक्शन है, तो क्या होगा, one upon square root of one minus x square. हाँ वो टू लगा हुआ है मुझे मालूम है, कुछ पूछना है?
क्या इक्वल टू यहाँ पे क्यों आया? मैं अलग अलग कर रहा हूँ, इसका डिफरेंशिएशन अलग किया, इसका अलग करूँगा, इसका अलग करूँगा, साथ में जोड़ देंगे। तो यू कैन डू दिस ना, ये u function, v function, z function अलग अलग करके साथ में जोड़ दो, यू कैन डू दिस। डिफरेंशिएशन की बेसिक प्रॉपर्टी पढ़ी थी ना, अगर मेरे पास दो फंक्शंस अलग अलग दिए हैं, d by d x of let's say u plus v, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, d u by d x plus d v by d x, अलग अलग डिफरेंशिएट कर सकते हो, अलग करके साथ में जोड़ो, क्योंकि एक में बहुत लंबा हो जाएगा, एक लाइन में आएगा भी नहीं वैसे भी, तो इसीलिए अलग अलग करके वी डू दैट। ओके, तो यहाँ से टू, ट्वाइस ऑफ दिस वैल्यू और प्लस साइन के साथ अब साइन इनवर्स एक्स को रोकते हैं, और इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है बेटा, one upon two root one minus x square, लेकिन वन माइनस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन भी करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस का टू एक्स, ये वैल्यू मिलेगी, और माइनस टू एक्स का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, सीधा सीधा माइनस टू। तो अब इन सबको ऐड करोगे, देखो क्या आंसर आता है। चलो ऐड करो भाई, इसका डिफरेंशिएशन क्या आएगा, माइनस टू आएगा, बाकी देखो सॉल्व करो आंसर क्या आ रहा है। कुछ वैल्यूज तो कट ही जाएँगे, ये तो देखो सिंप्लीफाई होके ये पूरा टू से मल्टीप्लाई हो रहा था, ये twice into this whole thing था, तो यहाँ पे देखो प्लस टू आएगा, उधर से माइनस टू, तो ये टू टू तो कैंसिल आउट यहाँ पे दिख रहा है मुझे, और यहाँ से ये वाला टू इसके साथ कैंसिल है विद अ नेगेटिव साइन, और सेम चीज विद अ पॉजिटिव साइन कहीं है नहीं है, चलो ओके, सो ये तो कैंसिल आउट नहीं होगा, या होगा, टू टू से इधर गया, एक वैल्यू एक्स है यहाँ पे, तो एक्स ना होता तो हो जाता। खैर सॉल्व करो, देखो क्या रिजल्ट होगा। देखो भाई 125 में क्या करना है, आपको दिया है डिफरेंशिएशन ऑफ दिस वैल्यू। जब भी इतना कॉम्प्लेक्स वैल्यू दिया हो, डोंट डिफरेंशिएट इट डायरेक्टली, पहले सिंप्लीफाई करो। आपको दिया है y is equals to tan inverse of bracket में है three x minus four x का cube divided by one minus three x का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे always put x equals to, इस केस में तो tan थीटा आ जाएगा, put x equals to tan theta, तो थीटा क्या होगा बेसिकली यहाँ से tan इनवर्स ऑफ x, ये बात की बात है, अभी ये रखना है। तो आपको y मिलेगा tan inverse of 3 tan theta minus 4 tan cube theta upon 1 minus 3 tan square theta. क्या ये कोई जाना पहचाना फॉर्मूला है? पढ़ोगे तब जाना पहचाना लगेगा ना बेटा। ये होता है फॉर्मूला tan 3 थीटा का, this is tan inverse of tan 3 theta. In case नहीं भी मालूम है तो 3 3 दिख रहा है ना, तो tan दिख रहा है, कटना तो था ही, क्या आएगा tan 3 थीटा, समझो। तो इधर से क्या मिल गया 3 थीटा, ये किसकी वैल्यू है y की, और theta was tan inverse x, तो this is 3 tan inverse of x। अब dy by dx निकालो, 3 एज इट इज रहेगा बिकॉज द नंबर, और tan inverse x differentiation 1 plus x square, 1 upon 1 plus x square, which option, option number B। ठीक है, जस्ट अ फ्यू स्टेप्स।
तो differentiation is more more about simplifying than differentiating actually. Number ज्यादा सिंप्लीफिकेशन के मिलते हैं, देख लो, ठीक है। अब बता सकते हो 123 में x की जगह क्या रखेंगे? Tan theta. यहाँ पे भी आपको क्या रखना है, x को, x की जगह पे put x equals to tan theta only. यहाँ पे क्या रखोगे? यहाँ पे sin theta रखना, x equals to sin theta, ठीक है। तो इसका आंसर अगर तुमने ये देख लिया तो आंसर इसका ऑप्शन ए आएगा। इसका tan theta है तो सिंप्लीफाई करोगे, देखो क्या आंसर आएगा इसमें। कॉट इनवर्स में क्या आया था अंदर? टू प्लस टू, इसके बाद लिखना छोड़ दिया था, two plus two cos x divided by two sine x, ये आया था, करेक्ट, ठीक है। सो ऊपर हमें देखो मिलेगा दिस वाज कॉट इनवर्स, ये सिंप्लीफाई करने के बाद है, इसको क्या किया, रैशनलाइज किया। रैशनलाइजेशन कैसे करते हैं, जो भी डिनोमिनेटर में दिया हुआ एक्सप्रेशन बीच का साइन चेंज करके ऊपर नीचे उससे मल्टीप्लाई करो। ऊपर मिलेगा रूट में वन प्लस साइन एक्स का plus root one minus sine x का होल स्क्वायर, तो कट पिट के ये वैल्यू आई, नीचे ये वैल्यू आएगी, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन के बाद ऊपर नीचे से टू कैंसिल आउट हो सकता है, टू कॉमन लेके वन प्लस कॉस एक्स आ जाएगा, वन प्लस कॉस एक्स, नीचे क्या आ जाएगा साइन एक्स, ठीक है, कोई दिक्कत। अब वन प्लस कॉस एक्स किसकी वैल्यू होती है, cot inverse, this is value of two cos square x by two, और यहाँ पे आ जाएगा two sine x by two and cos में एक्स बाय टू, करेक्ट। तो यहाँ से एक पावर कॉस की कट जाएगी with this and two and two gets cancel, cos x by two sine x by two मिलता है आपको cot inverse of cot x by two. उसमें भी यही आ रहा था, कॉट एक्स बाई टू ही आ रहा था, बट उधर टैन था, तो हमने क्या जुगाड़ किया था, pi by two minus tan inverse tan. यहाँ तो डायरेक्टली कॉट इनवर्स कॉट लिखा है, तो आंसर क्या आ रहा है ये x by two. This x by two is basically the value of y. तो dy by dx कितना आ जाएगा, differentiating this you will get one by two, which is option number D, ठीक है। सो क्वेश्चन एक टाइम के बाद इतने कर लिए तुमने कि वो रिपीट होना शुरू हो गए। चलो क्वेश्चन 127 बताओ, इसका ये भी हमने किया हुआ है, बट राइट साइड में ए था, इधर 2016 दिया है, कोई फर्क पड़ता है? जस्ट अ कांस्टेंट वैल्यू। तो डिफरेंशिएशन क्या आएगा इसका, सीधा बताओ भाई, dy by dx क्या आएगा, इट इज सिंपली, इसको डिफरेंशिएट करोगे तुम्हें मिलेगा two x by a square plus two y by b square d y by d x. अब किस किस के मन में सर क्वोशेंट रूल क्यों नहीं लगाया, बताओ जल्दी, है किसी के मन में, है किसी के मन में क्वोशेंट रूल क्यों नहीं लगाया? नहीं है ना, क्यों नहीं है? बिकॉज ए बी भी क्या है, कांस्टेंट है। तो भाई जब नंबर डिवीजन में तो क्वोशेंट रूल नहीं लगाने का, ठीक है। अब देखो तुम्हें मिल जाएगा two y upon b square d y by d x, simplification है इसके बाद, equals to minus times two x by a square आएगा। अब दोनों साइड से टू टू कैंसिल आउट हो सकता है, and d y by d x की वैल्यू क्या आ जाएगी, simply by b square into x.
माइनस साइन के साथ b square into x divided by a square y, minus sign एक ही में, option number A. Clear, straight forward question, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। Take a note of this, same ये भी है। अब देखो सेम कुछ इस तरीके से तुम्हें ये भी मिलेगा, dy by dx मिलेगा। चलो अच्छा करो पहले, फिर बताते हैं। 128, सो यहाँ पे दिया है, मैं डायरेक्टली डिफरेंशिएट कर दूं, क्या होगा भाई, टू बाई थ्री एक्स की power two by three minus one plus में टू बाई थ्री वाई की power two by three minus one, ठीक है। और ये क्योंकि y था इसलिए dy by dx, right side में 2 हो कुछ भी हो क्या आएगा, 0। Differentiation of any constant is 0। अब टू बाई थ्री उधर ले जाओ, कुछ भी ले जाओ, हम डिवाइड कर सकते हैं। दोनों साइड से मैंने क्या किया, two by three cancel out कर दिया। हमें निकालना क्या था, dy by dx at one one, right, dy by dx at one one. तो ये जो वन वन लिखा होता है ये बेसिकली तुम्हें ऑर्डर्ड पेयर दिया होता है of x comma y. This is the ordered pair x comma y, यानी एक्स एंड वाई की वैल्यू दी है। उठा के रख दो, यहीं रख दो, क्या दिक्कत है। अब जब ये तुमने रखा तुम्हें मिलेगा कि एक्स की कोई भी पावर हो 1 ही आएगा, तो कुछ ये एक्सप्रेशन कुछ इस तरीके से बन जाएगा, 1 plus one d y by d x equal to zero. तो d y by d x की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, माइनस वन, करेक्ट। ये इधर जाके माइनस वन हो गया, उस 1 से तो फर्क पड़ता नहीं क्योंकि मल्टीप्लीकेशन में था। ये आंसर, इसको तुम सिंप्लीफाई करना चाहो वो भी कर सकते हो। इसको मैं डायरेक्टली ऐसे लिख सकता था कि dy by d x is equal to, ये क्योंकि एक्स इधर गया तो माइनस साइन के साथ एक्स की पावर और two by three minus one कितना होता है, माइनस वन बाई थ्री, और नीचे क्या आ जाएगा डिवाइड में, y की power minus one by three. अब x की जगह 1 रखो, y की जगह 1 रखो, कोई भी पावर 1 होता है वैसे भी, 1 अपॉन 1 और माइनस साइन लगा इसलिए माइनस वन। तो ऐसे डायरेक्टली भी रख सकते थे अगर एमसीक्यू में आता है, वरना सिंप्लीफाई करके you have to put the value. कोई दिक्कत? 129 का बस मैं वो बता दे रहा हूँ कि करना क्या है। 129 में जस्ट डू दिस कि भाई x plus y upon x minus y इधर रहेगा, this is equals to sec inverse of a। जब आप डिफरेंशिएशन करोगे ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। सेक इनवर्स ऑफ ए क्या होगा, जीरो हो जाएगा क्योंकि ये कांस्टेंट है। तो और आसान बना लिया हमने अपने क्वेश्चन को। 130 देखो, तो y आपको यहाँ पे दिया हुआ है e की power, this is sec square x, e की power sec square x and plus में 3 cos inverse x। Easy differentiation और नॉट, सिर्फ सिंप्लीफिकेशन के यहाँ नंबर है। तो dy by dx क्या आ जाएगा बेटा, इसको डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये सिंपली क्या रहेगा, e की पावर sec स्क्वायर x ही रहेगा, लेकिन sec स्क्वायर x को भी डिफरेंशिएट करोगे तो ये आ जाएगा twice of sec x, correct. Sec square x differentiation किया, ट्वाइस ऑफ sec x आया, उसके बाद sec x को दोबारा से डिफरेंशिएट करोगे तो क्या मिलेगा, sec x into tan x। Clear, ये इसका आ गया।
पहले वाले का डिफरेंशिएशन ये आएगा, ठीक है। दूसरे वाले में क्या आएगा, प्लस में माइनस साइन के साथ लिख सकते हो minus three divided by one minus x square, right, क्योंकि कॉस इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन होता है minus one upon square root of one minus x square. तो दिस इज ई की पावर एक्स माइनस वाई, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं भाई ई की पावर एक्स अपॉन ई की पावर वाई, एंड दैट जो भी राइट में लिखा क्या लिखेंगे, log x minus log y, ठीक, करेक्ट। अब अगर आप इसको डिफरेंशिएट करते हो, सीधा सीधा डिफरेंशिएशन हो जाएगा, तो इधर तो क्वोशेंट रूल लगेगा, राइट, क्वोशेंट रूल लगाओ, प्रोडक्ट रूल लगाओ, तुम्हारे ऊपर है, क्वोशेंट रूल लगा लेते हैं। तो ये नीचे आ जाएगा ई की पावर टू वाई, करेक्ट, और न्यूमरेटर में क्या मिलेगा, denominator as it is and differentiation of the numerator, minus sign, minus आता है the numerator as it is and denominator of इसका डिफरेंशिएशन, तो dy by dx आ जाएगा। पहले लग रहा था ना कट जाएगा, नहीं कटेगा, ये आएगा, clear. Equals to this is one upon x minus one upon y, क्या आ जाएगा यहाँ पे dy by dx। So मेरा मेन काम क्या है, dy by dx वाले टर्म्स को एक साथ लाना, करेक्ट। तो एक साथ लाने के लिए पहले मुझे ये मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इधर साइड, e की पावर टू वाई को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्या, नहीं, क्यों नहीं करना पड़ेगा, बेसिकली e की पावर टू वाई क्या है, e की पावर टू वाई, e की पावर y इंटू e की power y, right, this is e की पावर y इंटू e की पावर y। तो अगर मैं इसको ऐसे लिखता हूं तो क्या ना राइट इट एज अलग अलग e की पावर x e की पावर y अपॉन e की पावर y इंटू e की पावर y, तो कट जाएगा एक पावर, कट जाएगा ना, माइनस में e की पावर x अपॉन e की power y dy by dx, कुछ मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ा, one upon x minus one upon y dy by dx। कोई दिक्कत? अब एक तरफ लाया जा सकता है, किसी को भी लाओ, इसको उधर ले जाओ, इसको उधर ले जाओ, तो यहां से आपको मिलेगा e की पावर x अपॉन e की पावर y माइनस में one upon x equals to, ये उधर ले जाओगे तो dy by dx हम कॉमन ले लेते हैं और यहां मिल जाएगा आपको e की पावर x, और अगर इसको तुम ऐसे भी लिखना चाहो, क्या ना write it something like this by e की पावर x माइनस वाई वापस से, कोई दिक्कत, लिखा जा सकता है e की पावर x माइनस वाई, और इसको भी e की पावर x माइनस वाई, क्योंकि e की पावर x अपॉन e की पावर y था तो ये लिख दिया, और माइनस में वन अपॉन वाई, ये वैल्यू आ रही है। तो dy by dx इधर रखना है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, इसको मैं हटा देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं है हमें भी, ठीक है। तो अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करता हूँ, सिंप्लीफिकेशन से क्या आएगा, देखो ये आएगा x into x into e की power x minus y minus one upon x, correct. Same इधर भी सिंप्लीफाई होके आएगा, लेकिन वो आके नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा, y इंटू ई की power x minus y and minus में वन, और जो ये y नीचे डिनोमिनेटर में था वो इधर न्यूमरेटर में आ जाएगा। This is the value of dy by dx। Simplification समझ में आया?
आया कि नहीं आया? पहले इधर सिंप्लीफाई किया एलसीएम लेके, तो y इंटू ई की power x minus y minus one, वो उधर जाके डिनोमिनेटर में आ गया, ठीक है। और ये जो डिनोमिनेटर में y था उधर जाके न्यूमरेटर में आ गया, और बाकी इधर तो सिंप्लीफाई किया था। This is the value of dy by dx. Take a note of this and question खत्म। ये वाला भी we have discussed this, 132, 133 we have discussed this. तो बेसिकली क्या है, ये दो डिफरेंट फंक्शंस हैं, दो डिफरेंट फंक्शंस हैं। एक फंक्शन आपको u दिया है, क्या दिया हुआ है, sine inverse of 2x upon 1 plus x square दिया है, ठीक है। एक बता दे रहे, बाकी तीनों सेम, इसके बाद वाले सेम है। तो 132 बता रहा हूँ। एक फंक्शन u ले लिया, एक फंक्शन को v ले लिया, that is tan inverse x, that is tan inverse और x। तो अगर तुमसे बोला गया क्या है भाई, differentiate this with respect to this, तो बेसिकली तुम्हें क्या करना है, du by dv तो निकालना है। So you need to find du by dv। तो सेपरेटली उसको डिफरेंशिएट कर लो पहले। इसको देखो u कितना आ जाएगा, साइन इनवर्स x की जगह मैं कुछ और रखता हूं, यहाँ पे लिख रहा हूं भाई put x equal to tan theta, put x equal to tan theta, तो ये बन जाएगा 2 tan theta divided by 1 plus tan square theta. तो ये साइन 2 थीटा की वैल्यू होती है, तो u कितना आ गया बेटा, 2 थीटा, ठीक। साइन इनवर्स साइन कट जाएगा, क्या बचेगा, 2 थीटा, और थीटा क्या था, tan इनवर्स ऑफ x। तो बेसिकली tan इनवर्स x को डिफरेंशिएट करना है with respect to tan inverse x, answer बनाएगा, ठीक है। कर भी लो, देखो this is equals to twice of tan, यहाँ पे 2 है ना, sorry, twice of tan inverse x। तो हमें क्या पहले निकालना है, du by dx निकाल लो। You need to find du by dx, तो ये आ जाएगा आपका 2 upon 1 plus x square. Similarly dv by dx अगर निकालोगे, यानी कि आप tan इनवर्स x को डिफरेंशिएट कर रहे हो, ये आ जाएगा 1 upon 1 plus x square. At the end you need to find du by dv, which is nothing but इस इन दोनों का डिवीजन, राइट। तो you have to write like this, by du by dx लिखना था और dv by dx लिखना था, तो हमें du by dv मिल रहा था, तो that is equals to 2 only, ठीक है। सब कट के क्या बचेगा, 2, तो ऑप्शन नंबर बी। सो यहाँ पे 135 देखो, y is equals to square root of 3x plus 2 दिया है, तो आपको निकालना है d2y plus dx square plus dy by dx का होल स्क्वायर की वैल्यू। इसका मतलब क्या है, पहले तो dy by dx निकालते हैं, तो dy by dx क्या आएगा, 1 अपॉन 2 में root three x plus two into three, ठीक है। चेन रूल से ये 3 मत भूल जाना, ये तो लिख लोगे, ये नहीं भूलना, जो भी रूट के अंदर होगा उसको भी डिफ्रेंशिएट करना है, तो आप यहाँ पे ये मिलेगा। और इसका क्या डबल डिफ्रेंशिएशन जब भी आप करोगे तो इसको ऐसे लिख सकते हो ना, can this can be written as 3 by 2 और अभी के लिए जस्ट सिंप्लीफाई करने के लिए this is three x plus two की power minus one by two, इसको ऐसे लिख सकते हैं। ये क्या है, dy by D x की वैल्यू। अगर मेरे को यहाँ पे d two y by d x square चाहिए, यानी कि मैं इस वाले एक्सप्रेशन को दोबारा से डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ, तो ये जो थ्री बाई टू है ये तो एज इट इज रहेगा क्योंकि एक नंबर था। यहाँ पे जो माइनस वन बाई टू है वो आगे आ जाएगा, तो will put minus one by two आगे, और यहाँ पे क्या करोगे, माइनस वन करोगे। तो जब आपने माइनस वन किया आपको क्या मिलेगा, थ्री एक्स प्लस टू की power minus three by two. क्या हम कुछ भूल लें? बिल्कुल, इसको भी डिफ्रेंशिएट करना है, क्या लिखेंगे, इंटू थ्री। क्लियर, समझ में आया पूरा स्टेप, एक एक स्टेप क्लियर है? तो ये d two y by d x square आ गया। अब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो देखो ये आ रहा है माइनस नाइन बाई फोर, ये आपको मिल रहा है माइनस का nine by four, three three nine, two three four और माइनस साइन के साथ, and this is three x plus two की power minus three by two. Basically इसका मतलब क्या होता है बता सकते हो? नाइन बाई फोर, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि थ्री एक्स प्लस टू की पावर, मतलब ऐसे minus one into three x plus two की power minus one by two, ऐसे लिख सकते हैं अलग अलग, कोई दिक्कत? ये इसलिए लिखते हैं, लिखो ना लिखो साथ में लिख दो, डजेंट मैटर। वो इसलिए क्योंकि हमें सिंप्लीफाई करके सॉल्व करना है, ऐड करना है ना, तो it will be three x plus two की पावर माइनस में three by two. So basically इसका स्क्वायर करोगे और इसमें ऐड करोगे, सिंप्लीफाई करके आंसर बताओ क्या आ रहा है। चलो इसका स्क्वायर करो, इसमें ऐड करो, स्क्वायर इसका आ जाएगा आपका, कहाँ लिखे, नीचे लिख देते हैं इधर, d y by d x का whole square will be nine by four और ये थ्री एक्स प्लस टू की पावर माइनस वन, ये आ रहा है। तो यहाँ पे कॉमन लेके एंड सिंप्लीफाई करना था, ठीक है। इसमें कुछ मिसिंग है, मिसिंग ये है बेसिकली, कुछ तो मिसिंग है वरना ये आंसर जीरो आता है जनरली, कुछ इसमें मिसिंग है क्वेश्चन में, अभी जीरो नहीं आ रहा होगा, सॉल्व करोगे जीरो नहीं आएगा। जीरो इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि यहाँ पे देखो स्क्वायर करने पे भी माइनस वन आ रहा है, इधर माइनस थ्री बाई टू आ रहा है, तो डेफिनेटली वो यहाँ पे कुछ इस तरीके से क्वेश्चन रहा होगा कि one upon y d two y by d x square plus d y by d x, ये क्वेश्चन होगा तब आंसर जीरो आएगा, ऐसे कोई नंबर नहीं आएगा, एक एक्सप्रेशन आएगा। चेक कर सकते हैं सर, एक बार चेक कर लीजिए। देखिए यहाँ पे d two y by d x square ये आ रहा है और d y by d x ये आ रहा है। क्वेश्चन कुछ तो यहाँ पे वन अपॉन वाई होना चाहिए था, वन थर्टी फाइव, हाँ वन थर्टी फाइव, यहाँ वन अपॉन वाई होना चाहिए था, तब वो जीरो आएगा वरना नहीं आएगा, कांस्टेंट नहीं आएगी वैल्यू, कोई एक्सप्रेशन में आएगा आंसर जो दिया उस एक्सप्रेशन में होना ये चाहिए था, तब कट जाता सब।
समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ते हैं 136 पर। ओके, सो यहाँ दिया a cos, a cos log x plus b sin log x then x square y2। अब यहाँ y2 का मतलब क्या है? बेसिकली डिफरेंशिएशन दो बार हो रहा है। y1 का मतलब डिफरेंशिएशन एक बार, y मतलब जो ओरिजिनल एक्सप्रेशन है तुम्हारा। तो डिफरेंशिएशन करते हैं पहले। Y तो तुम्हें मालूम है, y is basically a cos of log x plus b sin of log x, ये दिया था बस छोटा सा है। तो dy by dx क्या आएगा, या इसको आप y1 लिखना चाहो वो भी लिख सकते हो। भाई a cos of log x मतलब क्या होगा, a लिखा है एज इट इज, cos का डिफरेंशिएशन होता है माइनस साइन log x, कोई दिक्कत? और log x का डिफरेंशिएशन आप करोगे तो क्या आता है, 1 अपॉन x प्लस यहाँ पे क्या आएगा, it will be b cos of log x, b cos of log x और अपॉन में 1 अपॉन x। तो ये आपका y1 आ गया। सिमिलरली तो जब आपने y2 निकाला तो क्या आएगा, इसको डिफरेंशिएशन करोगे क्या नीचे आएगा, x स्क्वायर, वो सही था। यहाँ पे भी हमें क्या रखना है, डी एन डी, तो यानी कि denominator as it is, numerator का जब आप डिफरेंशिएशन करोगे आपको मिलेगा ना minus a sine log x क्या हो जाएगा, minus a sine log x will be cos का लॉग एक्स और यहाँ पे आ जाएगा 1 अपॉन एक्स आ जाएगा, करेक्ट। ये आ गया पहला डिफरेंशिएशन। यहाँ पे माइनस साइन लगा के भी तो होगा, ठीक है। न्यूमरेटर को एज इट इज लिखेंगे, न्यूमरेटर को एज इट इज लिखेंगे क्योंकि ये न्यूमरेटर में ही माइनस था, तो प्लस में न्यूमरेटर में माइनस था, यहाँ पे प्लस में ए साइन लॉग एक्स, और अब एक्स का डिफरेंशिएशन 1 होता है। अब ये काम जो हमने इसके साथ किया वो इसके साथ भी करना था, ठीक है। तो यहाँ पे लगाओगे plus sign and differentiate this also, अब सही आया ये। तो यहाँ से ये एक्स एक्स तो कैंसिल होगा ही होगा जैसे कर रहे थे, एग्जैक्टली यहाँ पे भी मिलेगा, डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में it will be x square only, and यहाँ पे x as it is, b cos log x को डिफरेंशिएट करोगे क्या मिलेगा, b माइनस का साइन लॉग एक्स अगेन, और लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन करोगे अगेन 1 अपॉन एक्स मिलेगा, ठीक है। और माइनस साइन के साथ एक्स का डिफरेंशिएशन, न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन नहीं होगा, इसका डिफरेंशिएशन होगा, तो माइनस में b cos of log x खत्म, और एक्स का डिफरेंशिएशन 1। तो ये वैल्यू y2 की पूरी आ रही है यहाँ से यहाँ तक। मैंने क्या किया था, खाली इसको ही देखा था, उसको भूल गए थे डिफरेंशिएट करना, बाकी इट वाज करेक्ट, ठीक है। तो इनको अब बस ऐड करना है, इसमें एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई करके करोगे, इसमें ये करोगे, इसमें ये करोगे, तो कट के आएगा जीरो ही, इसका आंसर भी जीरो ही आएगा, ठीक है। सबको ऐड करोगे प्लस माइनस वाले टर्म से, नंबर्स मुझे वैसे भी नहीं दिख रहे, तो आंसर क्या आएगा, जीरो ही आएगा, ठीक है। तो answer is option number B. अभी बता रहे हैं 140 वाला जो क्वेश्चन करने का जो तरीका है, दैट इज आपको दिया है y is equals to cos inverse x, right। तो डिफिकल्ट आएगा, डिफरेंशिएशन इसका लेंथी हो जाएगा। सो इसको क-, क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, x equals to cos y, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? कॉस इनवर्स को इधर ले लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो differentiation with respect to x only, तो यहाँ पे आपको मिलेगा 1 इक्वल्स टू कॉस वाई का डिफरेंशिएशन क्या होता है, minus sine y d y by d x. तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू क्या आ गई बेटा, क्या आ गई? ये बेटा डिवाइड होगा तो माइनस में कोसेक वाई, करेक्ट, माइनस में cosec y. Again you can differentiate, लेकिन यहाँ पे डिफरेंशिएशन करते समय एक ध्यान रखना, आप डिफरेंशिएशन करोगे d two y by d x square with respect to x किया, यहाँ पे minus sign as it is, cosec y का डिफरेंशिएशन क्या होता है, cosec y minus cosec y cot y होता है ना, minus cosec y cot y होगा, तो यहाँ पे minus minus will become plus, यहाँ पे cosec y into cot y. लेकिन ध्यान से, क्यों तुमने क्या किया, differentiating with respect to x, ये क्या है, y है, तो एक्स्ट्रा क्या लगाओगे, dy by dx। अब इसका क्या करोगे, इसकी वैल्यू देखो तुमको दी हुई यहाँ पे, तो put the value of dy by dx यहाँ पे, तो आंसर क्या आ जाएगा, आंसर विल बी माइनस में cosec square y and cot y। इसकी वैल्यू मैंने ये रख दी थी इसीलिए आ गया, तो answer of d two y by d x square. कोई दिक्कत? तो ऑप्शन नंबर बी क्लियर, समझ में आया? तो डिफरेंशिएशन करा हमने with respect to x only because हमें नीचे डी एक्स स्क्वायर चाहिए, तो क्योंकि ये y था तो dy by dx you have to write always, कोई भी टर्म है except for x you have to write dy by dx. Clear? बोलो अगला क्वेश्चन। ये सारे क्वेश्चन भी इस तरीके से हैं, ये प्रूविंग के आपके क्वेश्चंस हैं एंड ये आप आराम से कर सकते हो। क्या हो गया, बंद हो गई क्लास का? चलिए ठीक है। तो ये कैसे होगा, इसको करने का जो प्रॉपर तरीका है, x को एक तरफ रखेंगे, क्वेश्चन नंबर 142 ये नोट कर लो, कर लिया, बहुत जल्दी कर लिया यार। x को इधर रखा आपने और इसको लिखा cos y upon cos of a plus y, correct, ऐसे भी लिख सकते हो, या फिर थोड़ा घुमा के लिखो cos of a plus y upon cos y is equal to 1 upon x, लिख सकते हैं ऐसे। इससे फायदा क्या होगा, cos of a plus b क्या होता है, cos a cos b minus sin a sin b, या तो हो गई, तो इसको ओपन कर लेना। अब cos a का जो है वो एक कांस्टेंट है, इसको लिख लो, कंप्लीट कर लेते हैं इसको, cos a cos y minus sin a into sin y, और ये जो cos y इंडिविजुअली दोनों से डिवाइड होगा ना, होगा कि नहीं होगा, this is equals to 1 upon x। अब यहां से cos y तो कैंसिल आउट हो गया, बचा आपके पास cos a, और यहां से बचा माइनस का sin a tan y equals to 1 over x। Differentiate with respect to x only, जब आपने किया ये तो जीरो हो गया, यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ बचेगा माइनस साइन ए, क्योंकि ये कांस्टेंट वैल्यू है, और tan y का डिफरेंशिएशन होता है sec square y dy by dx, और ये हो जाएगा माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर। अब बोलो प्रोडक्ट रूल क्यों नहीं लगाया, जरूरत नहीं थी, ये नंबर है, sine A is a constant value, इसलिए प्रोडक्ट रूल नहीं लगाया। ये dy by dx इसको भेज दोगे इधर तो dy by dx की आपके पास वैल्यू मिल जाएगी। Again you need to differentiate with respect to x, कर लोगे इस तरीके से हो जाएगा। तो इसी के साथ ये जो हमारी शीट थी वो समाप्त। इसमें क्या करना था, इसमें भी सेम चीज करनी है कि भाई ये जो साइन इनवर्स एक्स लिखा था ना तुमने, इक्वल्स टू रूट वाई ले लेना, और x is equals to sine of root y ले लेना। आसानी से सॉल्व होगा कि नहीं होगा? इंस्टेड ऑफ सॉल्विंग उसको ये सॉल्व करना ज्यादा आसान है। क्लियर? और साइन ऑफ साइन एक्स एक जगह साइन इनवर्स कर दो, sine inverse y equals to sine x, जैसे तुम्हें मन करे कर सकते हो।